गदर 3 की कहानी क्या होगी? गदर ऐसी फ्रेंचाइजी है जिसमें बहुत पोटेंचिर है ऐसे ही एक इंटर्व्यू में उतकर्ष ने कहा कि उनके मताबिक सनी दियोल दुनिया के आख रियाक्शन हीरो है वो इस बाबत कहते हैं सनी सर इस दुनिया के आख रियाक्शन हीरो है जो रौ आक्शन भी पूरे कन्विक्शन के साथ करते हैं उनसे उपर कोई नहीं हॉलिवोड में ऐसे हीरो होते थे जैसे सिल्वेस्टर सेलॉन, आर्नल्ड और ब्रूस विलिस मगर अब उनके पास भी ऐसे आक्शन स्टार्स नहीं है उनके पास से अगर उनके सूपर हीरो वाले कॉस्ट्यूम ले ले तो एक भी ऐसा हीरो नहीं है जो ऐसा आक्शन कर सकता है हम सोभागे शाली है कि हमारे पास ऐसा सूपर स्टार है जो एक्शन में तो बेस्ट है ही उसे ये भी पता है कि इसमें इमोशन कैसे जोड़ना है डायल अव डिलिवरी पर भी उनकी जबरदस्त पकड़ है गदर टू ब्लॉक बस्टर हो जुगी है इसलिए अब सनी देउल स्टारर इस फिल्म की तीसरी किष्ट को लेकर चर्चा शुरू हो गई है हाला कि अब तक मेकर्स ने इस बारे में कुछ नहीं कहा है अब अमीशा पतेल ने गदर थी को लेकर कुछ बाते की है अमीशा गदर फ्रेंचाइजी में सकीना का किरदार निभाती है गदर टू में कहानी कुछ ऐसी थी जिसमें सकीना के लिए ज्यादा जगा नहीं थी अमीशा फिल्म के फर्स्ट हाफ में थोड़ी बहुत नजर आती है वगर सेकिंड हाफ से तो गायब ही है ये बात अमीशा को भी खल गई है उनका कहना है कि अगर गदर फ्री में उनका रोल नहीं बढ़ा गया तो वो फिल्म में काम नहीं करेंगी अमीशा पटेल ने बॉलिवूड हंगामा के साथ बातचीत में कहा गी उनके फैंस गदर टो में उनके रोल से संतुष्ट नहीं हुए क्योंकि उनका स्क्रीन टाइम कम था अमीशा इस बाबत कहती है फैंस की तवन्ना पोरी नहीं हुई है वो तारा और सकीना को साथ में और देखना चाहते हैं इस बार हमें अक्टर होने के नाते निस्वार्थ भाव से काम करना पड़ा इसलिए तारा और सकीना को पीछे रखा गया क्योंकि हम अलग तरह की फिल्म बना रहे थे सकीना दुबारा पाकिस्तान वे जाकर पकड़ी नहीं जासको ना ही तारा उसे पाकिस्तान ले जाधर किसे खत्रे में डाल सकता है ये जानते हुए कि वो अश्रफ अली की बेटी है इसलिए फिल्म गदर टू का फर्स्ट हाफ मेरा था और सेकंड हाफ सनी का हमने कहा कि वरिष्ट अक्टर्स होने के नाते हमें इससे कोई अत्रास नहीं है अमीशा ने ये भी कहा कि वो ये त्याध बार बार नहीं कर पाएंगी अगर गदर थ्री में उनका रोल बेहतर नहीं किया जाता तो ये फिल्म रिजेक्ट कर देंगी वो अपनी बातचीत में आगे जोड़ती है मैं narration के time ही अपनी बात clear कर दूँगी मगर किसी वज़ा से अगर फिल्म में तारा सकीना की scenes कम हुए तो मैं वो फिल्म reject कर दूँगी मैं करूँगी ही नहीं मैं अपने fans को निराश नहीं कर सकती मुझे बता है कि मेरे fans को इस बार लगा कि कुछ कम है इसलिए हमारा फर्ज बनता है कि हमें उन्हें वो दे जो वो देखना चाहते है आखिरकार वो लोग तारा और सकीना के लिए ही तो सिनमा घरों में आते हैं तारा और सकीना के साथ उनका प्यान है, जुडाओ है आप केट विंसलेट और लियोनार्डो डिकैप्रियो के बगयर टाइटानिक नहीं बना सकते इसी वज़ा से ये नाराई ओडियंस ने पार्ट टू को पहले पार्ट की तरह नहीं देखा अब गदर और गदर टू के डारेक्टर अनिल शर्मा ने जून को दिये इंटर्वियो में बताया कि वो गदर थ्री में पाकिस्तान माल अंगल नहीं रखेंगे उन्होंने का तीसरे पार्ट में तारा सिंग पाकिस्तान नहीं जाएगा हम हमारे परोसी देश को नीचा नहीं दिखाना चाते ये महज एक सैयोग है कि अब तक आई दोनों गदर में पाकिस्तान का अंगल है लेकिन तीसरे पार्ट में ऐसा नहीं होगा हम पाकिस्तान को सक्सेस का फॉर्मूला नहीं बराना चाते हैं हम नहीं चाहते कि लोग हमें एंटी पाकिस्तान समझे क्योंकि हम नहीं है कुछ ऐसी होगी तीसरे पार्ट की स्टार कास्ट वहीं एक अन्य इंटर्व्यू में अन्यर शर्वा ने बताया था कि वो गदर 3 में सेम स्टार कास्ट को कास्ट करेंगे उन्होंने कहा था गदर 3 को हम गदर और गदर 2 दोनों से ज्यादा बड़े लेवल पर बनाएंगे। पहले और दूसरे पार्ट की ही तरह तीसरे पार्ट में भी सनी दियूल ही रहेंगे। ये ओसकता है कि तीसरे पार्ट में A-list अक्टर या अक्टरस का कैम्यो हो लेकिन स्टार कास्ट सेम रहेगी। तीसरे पार्ट में हम सनी दियूल का हैंड पंप उखारने वाला सीन भी दिखाएंगे। तो दोस्तों आप कितने एक्साइटेड हैं इस सीन के लिए और गदर 3 के लिए हमें कमेंट बॉक्स बे अपनी रायज जरूर बताएं और देखते रहे हैं हमारा चैनल पॉलिग्राद स्टूडियोज ओडियन्स को रखा ध्यान में बजट में की बढ़ोतरी अनल शर्मा का नया प्लान कहानी जाए भाड में बस नाम और पैसा हाथ में आना चाहिए ये स्ट्राटेजी अब गदर की टीम ने अपना ली है जी हाँ दोस्तों जहां साल 2001 में आई गदर की कहानी ने लोगों के दिलों पर राज किया और लोगों के रॉंग्टे खड़े कर दिये थे वहीं गदर 2 की कहानी को सिर्फ पैसा कमाने के लिए बनाया गया था अभी भी इनका पेट नहीं भरा तो गदर 3 के बारे में कथा कॉंटनियू लिक्त अरजनता को हिंट दे दिया ऑव दारेक्टर ने करख न कोमाने को जिस हिसाब से बताया था न उस हिसाब से प्रदये पर दिखाने में वह कहीं न कहीं असफल रहे लेकिन अब गदर टीन की कहानी को डारेक्ट वार से रिलेटेट पता रहे हैं अब आखिर कब तक लोगों को वही पुरानी घिसी पिटी त्यार वाली कथा देखने को मिले और पैसा लूटा जाए अब डारेक्टर अनिल शर्माना समझ चुके हैं त् सिंग का बेटा आर्मी ओफिसर बन गया है और गदर टीन की कहानी में अनिल शर्मा अर्मी ओफिसर के लडाई को दिखाने वाले हैं आज के समय मेंए sex और next सभी motion के साथ खेल mes subject scent आठार अइंचे से जानते हैं पाकिस्तान और हिंदुस्तान तो है ही दोनों में प्यार दिखाओ या लड़ाई अनिल शर्मा की जेब अच्छे से भर जाती है सो करोड के छोटे से बजट में तयार हुई गदर ने बॉक्स ऑफिस परना चार करोड पचास लाग से उपर की कमाई की है ऐसे में अनिल शर्मा अफूल नहीं समा रहे और अब गदर 3 के लिए अनिल शर्मा ने बजट को 100 करोड से बढ़ा करना 500 करोड कर दिया है गदर 2 ने 17 दिन के अंदर अंदर कलेक्शन के सारे रिकॉर्ड तोड़ी है एडवांस बुकिंग में तो गदर 2 ने 5.5 करोड रुपे कमाई है लगभग 2,30,000 से ज्यादा टिकेट अब तक गदर 2 के बिक चुके हैं जो गदर 2 का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है जनता दुआरा गदर 2 को इतना सारा प्यार देनी के बाद अब डारेकटर अनिल शर्मा और सणी देोल उतकर शर्मा सभी गदर 3 को बनाने में जोड़ चुके हैं ऐसे में सिम्रत कॉर भी आजकल उतकर शर्मा, अनिल शर्मा और सणी देल के साथ दिखाई दे रही है इस समय अगर कोई सबसे चलशित निर्देशन बना हुआ है तो वो है हमारे अनील शर्मा गदेशन फीस कड़ोरों में एक नुमबर के अमाउंट से दो अंकों तक पहाँश गई है जिसमें पठान के बाद वेतन सिधात आनंद के बराबर हो गया है लेकिन अनील को कोई अपती नहीं है गदत्री में जल्दवाजी करने के बजाए निर्देशन इंतिजार करना पसंद करेंगे निर्मातम डिस्टिब्यूटर में अतीच से सनी तेउल की देशभक्ती प्रोजेक्ट के लिए फिक्शनल सीक्वल की अनौंस्मेंट कर रहे है सनी चुप है जब तक कहानी पकी नहीं गदर थ्री शुरू नहीं करेंगे और एक और गदर मुवी शुरू करने का एक मात्र कारण ये होगा कि हमारे पास बतानी के लिए एक और इंट्रेस्टिंग कहानी होगी सैदालिस बटवारा दो मुलकों का कहते हैं कि हर बटवारा अपने पीछे कुछ दिवादों को छोड़ आता है ऐसे ही कुछ विवाद भारत पार्क बटवारे के पीछे जो नमक हिंदुस्तान का खाता हूँ लेकिन जीत पाकिस्तान की चाता हूँ पाकिस्तान ने अब तक चार जंगे लेकिन लोग शायद ही जानते हैं कि इन सब के अलावा एक लड़ाई और लड़ी गई थी क्या टाइगर का विलिन फिल्म में बनेगा सणी की मुसीबत का का पारण कैसी हो सकती है गदर टू की कहानी क्या सकीना को बहुत कम स्क्रीन टाइम मिले का फिल्म में पर वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टन बात बताना चाहती हूँ अगर आप भी सिनिमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तर डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में दिये वे चौब लिंक पर जरूर क्लिक करें और दोस्तो इस जौग पॉर्चुनिटी का भरपूर फायदा उठाएं जैसा की आप सभी जानते हैं सनी दियौल की अपकमिंग गदर 2 को लेकर मीडिया, सोसल मीडिया और फैंस के बीच में गजब का क्रेज देखने को मिल रहा है और इस फिल्म से जुड़ी हर खबर का फैंस को भी सबरी से इंतिजार रहता है करीब 20 सालों के बाद गदर फिल्म की कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा और फिल्म की शूटिंग भी लगभग 90% हो गई है कुछ सीन्स बचे हैं जो सनी के अमेरिका से वापस आने के बाद शूट कर लिये जाएंगे लेकिन जब से गदर 2 की अनाउस्मेंट हुई है ये फिल्म विवादों में ही खिरा पड़ा है इसकी कहानी को लेकर विवाद हुआ और फिर इस फिल्म पर मुस्तिमानों की भावनाओं के साथ खेलने का आरोब लगा दिया गया जिस वज़े से इस फिल्म को बैन करने की भी कूशिस की जा रही है और अग इस फिल्म की कहानी से परदा उठ चुका है According to the leading website गदर 2 की कहानी 1971 इंडिया पाकिस्तान वर्स पर बेस्ट होने वाली है लग जाएगा जहां उन्हें फिल्म का विलन काफी टॉर्चर करेगा जिसका कारेक्टर निभाएंगे टाइगर्ड फिल्म एक विलन सज़द देलफ्रोज यानि की अब उश्मान इस बात में कोई भी शक नहीं है कि अम्रीश पुरीसर ने जिस तरह से अपना कारेक्टर प हैं और एक दमदार विलन भी है जिससे इस फिल्म में काफी मज़ितार और गहरा इंपक्ट पड़ेगा अब जैसे कि गदर टू जादा तर तारा सिंग और उसके बेटे पर बेस्ट होगी इसलिए सकीना का रोल्स फिल्म में काफी कम रहेगा वह हमें बहुत कम स्क्रीन पर नजर आएंगे लेकिन उनका कारेक्टर भी फिल्म के लिए उतना ही इंपॉर्यन है चितना टारा सिंग और उनके बेटे का कारेक्टर है गदर टू में इस बार बाफ और बेटे का इमोशननल अंगल दिखाया जाएगा यानी कि इस फिल्म में एक्शन के साथ-ईमोशनल प मुवी में भी नजर आएंगे आप लोगों को क्या लगता है क्या सजेद दिला फ्रोज पर्म के अंदर अम्रीश पूरी सर की कमी को फुल्फिल कर पाएंगे क्यों गदर टू एक बड़ी ब्लॉकबस्टर होगी लोगों ने शुरू कर दी गदर टू के वेलकम की तयारी शार करना चाहते हैं तो डिस्केप्शन बॉक्स में दिए विच्व लिंक पर जरूर क्लिक करें और दोस्तों इस जॉब पॉर्शनिटी का भर पूर फायदा उठाएं तो दोस्तों इस वक्त पूरे देश पूरे भारत देश में एक ही फिर्म की चर्चा हो रही है और वह है आप इस बात का अंदाज़ा इसी से लगा सकते हो कि अभी से लोगों ने फिल्म के स्वागत की तयारिया शुरू कर दी हैं जी हां बहुत सारे गदर के फैन तारा सिंग के बड़े बड़े पोस्टस लगा कर उसके उपर फूरो की माला चुरा कर उनकी पूरा करते हुए द बोड़ी ब्लॉक्बस्टर बनाने के लिए बहुत बेस सबरी से इंतिजार कर रहे हैं बॉलीवुड को छोड़कर साउथ सिनमा को पसंद करने वाली ओडियंस भी इस मूवी का इंतिजार कर रहे हैं क्योंकि लोगों का मानना है बॉलीवुड हिंदु धर्म के खिलाफ प् रहे हैं पर इन हालातों के बावजूद गदर्टू का ओडियंस बेस सबरी से इंतिजार कर रहे हैं सनी द्यॉल एक ऐसे एक्टर रहे हैं जो हमेशा से देश भक्ति से रुलेटेट फिल्म में बनाते हैं चाहे वो बॉर्डर हो मा तुझे सलाम हो या गदर इसलिए सनी को लोग काफी जादा पसंद करते हैं और ये एक मेंन रीजन होने वाला है गदर्टू के हिट होने का क्यूंकि आजकल ओडियंस उन फिल्मों को जादा पसंद कर रही है जिसमें देश भक्ति की बात हो इंडिन कल्चर को दिखाया जाए और इंडिन हिस्ट्री को बताया तो इंडिन सिनिमा में सबसे ज्यादा टिकेट बेचने का रिकॉर्ड भी है गदर मुवी ने 133 करोर की कमाई की थी वो भी तब जब एक टिकेट की कीमत 10 से 15 रुपे के बीच होती थी अगर आज की डेट में इस कनवर्ट करें तो टोटल होता है 750 प्लस करोर बॉलिवुड में इतनी सारी कॉंट्रोवर्सिस के बीच में दियोल फैमली की हाई स्टार है जो किसी भी कॉंट्रोवर्सी में नहीं है पूरे दियोल परिवार की इमेज एक दम साफ सुत्री है और लोग दियोल फैमली से बहुत प्यार करते हैं इसलिए भी गदर टू के ह होने की चांसे काफी ज्यादा हैं ये तो बात हो गई गदर टू को हिट करवाने वाले रीजन्स की अब आपको बताते हैं कि कैसे शारुख खान ने सनी द्योल से पंगा लेकर गलती कर दी जैसा कि आपको पता होगा कि एक टाइम ऐसा था जब सनी द्योल और सारुख खान एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन बन गए थे क्यूंकि डर फिल्म की शूटिंग के दौरां शारुकान ने जो चलाकी की थी उसके चलते सनी काफी बीबस नजर आई थी जिसके बात से शनी ने सारुख के साथ कोई भी मूवी करने से मना कर दिया था डर फिल्म को आज रिलीज हुए 29 साल से भी जादा हो गया है पर सनी दियोल का गुस्सा वह भी भी वही है अब इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए शारुखान ने फिर सनी से पंगा ले लिया है और वो भी अपनी अपकमी मूवी पठान के साथ जैसा कि आप सब जानते हैं कि परी 2023 को रिलीज होने चाह रही है जिसमें वो दमदार कैरेक्टर प्लेई करने वाले हैं लेकिन सनी दियोल की गदर 2 को लेकर जो खबरे आ रही हैं उसके मुताबिक सनी दियोल की गदर 2 26 जैनले को रिलीज की चाहेगी यानि की पठान की रिलीज होने के next day जिससे हमें ये देश भक्ती से जोडी फिल्म है और 26 जैनले को पूरे देश में देश भक्ती की लहर दोड़े की और उसके उपर से गदर का ब्रैंड सारु खान की पठान को ले डूबेगा क्योंकि जैसा कि मैंने अपनी वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि अभी लोग चाहां बॉ जोल की गदर टू को ओडियंस का फुल सपोर्ट है लिहाजा पठान मुवी पर भी बॉइकॉट होने का खत्रा मनरा रहा है और अगर नहीं भी हुआ तो गदर के सामने पठान का तिकना तो नामंकिन ही है इसलिए अगर ये क्लैश होता है तो इसमें नुकसान सारु खान का अगर ये वीडियो को शेर कर दें साथी खबरों के लिए हमारी चानल के साथ जुड़े रहने के लिए हमारी चानल को सबस्क्राइब भी जरूर कर दें किन मुसीबतों से घीरा है जीते का अगला प्लैन को भाग जाएगा मैदान को छोड़ कर सो हलो गाइज, वेलकम बैक टी और फेवर्ट यूडियूब चानल बॉलीगाल स्टूडियो और मैं हूँ आपकी दोस्त और होस्ट लगति सिन्धा जैसा कि कल की वीडियो में आप सभी नहीं देखा था कि जीते का जो प्लान होता है वो आदर सक्सेस्पूर होता है और मिलिटरी ऑफिसर की बातों को टाल नहीं सकता है और चौथी तरफ गुनातकवादियों से माफी भी नहीं माना चाहता है इस पल में वो अपने आपको इंसारी दिक्कतों का गुनेकार माल लेता है इसी कश्मे-कश्मे पड़ा जीते अपना एक नया प्लैन मनाएगा जिसम सबसे पहले पिता जी तरा सिंग को भेश देता है तरा सिंग पहले से आक रोश्य होते हैं और एकडम से चलांग मार देते हैं सुरंग के महां जाते है लेकिन वहाँ जाते ही उनके मन में एक खैर आ जाता है रोक्ति तरह से इतने सारे आतंगवादियों को मारेंगे लेकिन अगरए पर उनका बेटा उनके पीछे-पीछे आ जाता है अभी खेल दोनों बाप बेटे का हो जाता है जहां बेटा अपने माबाप और अपनी इज़त को बचाने के लिए अपनी जान तक देनी के लिए भी तयार हो जाता है और वही तारा सिंग अपनी बेटे और अपनी पतनी के लिए जान देने से पीछे नहीं हटते है दोनों एक साती अपने दुश्मनों पर हावी हो जाते हैं और उन पर धावा बोल देते हैं तो स्तोल से और ना तोप से किस चीज से ड़ते नहीं है यहां ताक कि तारा सिंग तो इतना जोश में आ जाते है कि वो एक तोप को ही उखार कर फेक देते है जिसे दुश्मनों की बीश डर का मोहल पैदा हो जाता है ये सारी मारकाट देखकर दुश्मनों का लीडर मैदान को छोड़ कर भाग जाता है जिसके पीछी तारा सिंग भी चले जाते है उसे पकड़ने के लिए भागते भागते दोनों पहारी पर चड़ जाते है वहीं दूसी तरफ जीते अपने पूरे जोश में दुश्मनों का बुरा हाल कर देता है और उनको इतना मारता है कि उमें चीखने के भी हिम्मत भी रहती दुश्मनों जीते की जंग में स्कूल के मासुम बच्चे और टीचर भी शामिल हो जाते है और उनके उपर अपने अपने हिसाब से हमला करने लग जाते है दुश्मन हाल मान जाते है और जीते सबको बचा कर वापस आ जाता है तो आपको क्या लगता है क्या तारा सिंग पकड़ पाएंगे दुश्मनों की लीडर को गदर 2 बड़े पर आने वाली है गदर 2 में हमें दिखाई देगी स्टोरी जीते की जीते जो सकीना और तारा सिंग के बेटे हैं उनकी स्टोरी हमें आगे कंटिणू होती नजर आएगी फिल्में जीते का फिरदार निफाते नजर आएगे उतकर शर्मा आपको बता दे उतकर शर्मा का ये बॉलिवुड में पहला बड़ा प्रोजेक्ट है और इस वज़े से सब लोग फिल्म को लेकर डाउट में है कि क्या फिल्म अच्छा परफॉर्म कर पाएगी अब ये तो भाई रिलीस के बाद ही बता चलेगा लेकिन उसके हिसाब से आपको बता दे ओडियंस का ये मानना है कि आजकर का टालेंट कुछ बहुत अच्छा नहीं है आजकर के जो न्यू अक्टर्स हैं जो न्यू अक्टर्स हैं वो पुराने अक्टर्स अक्टर्स का लेवल मैच नहीं कर पा रही है जो लेवल राजेश, खनाद, देवानन्द या फिर धर्मेंद्र पाजी ने सेट किया था उस लेवल को आज के आक्टर्स मैच बिल्कुल नहीं कर पा रहे हैं और आज के आक्टर्स में वो बात ही नहीं है हाला कि अगर हम ये देखें तो कहीं न कहीं ये बात सच भी है लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि एक मचली के गंदा होने से पूरा तलाब गंदा नहीं होता जनाब जी माँ दोस्तों ये भी बात सची है अब कुछ आक्टर्स ऐसे भी हैं जो काफी ज्यादा अच्छा काम कर रहे हैं जैसे विद्यो जामवल आपको बता दे विद्यो जामवल या फिर प्राजेक्ट अखोली यारी mostly से अपने प्राजेक्ट में काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और ओडियन्स को काफी इंप्रेस भी कर रहे हैं अब जहां कुछ लोगों की वज़े से उनकी भी इमिज इतनी खराब हो रही है वही देखना दुल्चास्पोगा की गदर्टू में उतकर शर्मा की परफॉर्मन्स को कैसे जज़ किया जाता है आपको क्या लगता है फिल्म के बारे में कॉमन सेक्शन में बताएं अगर आप भी बॉलिवुट की दुनिया से जोड़ना चाते हैं और काम करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये जॉब लिंक पर ज़रूर जाएं आज की वीडियो में बस इतना ही मेलीती हुआ आप सबसे विदा फिर मिलेंगे यहीं इसी चानल पर हमारे वीडियो को लाइक करें शेर करें चानल को सब्स्क्राइब करना बिल को न भूले फिल्म फेर ने तै किया फिल्म की सक्सिस को और क्या अमीशा का फिल्म फेर अवार्ट बना फिल्म के लिए मोटिवेशन जानें इनी तमाम सवालों के जवाब और कहां बलकि अपनी आज की इस वीडियो में एक अक्टर के करियर के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होता है उसका टालेंट अरे भाई एक टालेंटेड आक्टर हर दौर में और हर मौगे का इस्तिमाल करके अपनी टालेंट को सबके सामने लेकर आ सकता है लेकिन कई टालेंटेड आक्टर जो एक समय हमारे बॉलिवुड पर राज कर रहे थे आज कल थोड़े फीके पड़े हुए हैं लेकिन जब उनको मिलता है एक मौका तो वो अपनी टालेंट को दिखा कर फिर से आ जाते हैं टौप पर ऐसा हमने बहुत बार देखा है जब कई आक्टर्स और आक्टर्स की सेकेंड इनिंग उनकी पहली इनिंग से भी ज्यादा लंबी चलती है और ज्यादा बहतरीन भी होती है अब जाहिर सी बात है कि अगर आप टालेंटेड हैं और आपको अपने आपको बड़े परदे पे स अपके सामने एक बहतरीन तरीके से पेश करना आता है तो आपके इस टैलेंट को जनता पहचान लेती है और लगता है कि यही मौका आचका है अब अमीशा पटेल के लिए भी जहां गदर फिल्म में अमीशा पटेल निना केवल देश भर की ओडियंस का दिल जीता बलकि फि अमीशा पटेल ने सब को बहतरीन अदा के साथ पेश किया अब जहां गदर फिल्म अपनी सीक्विल के साथ वापसी कर रही है अमीशा पटेल एक बार फिर से बड़े परदे पे आने के लिए तयार है सनी दियौल और उनकी कई सारी फोटोज लीक भी हो चुकी है जो कि लेकिन देखने वाली बात ये है कि क्या एक बार फिर से अमीशा पटेल जीतेगी फिल्म फेर का वाड क्या ओडियंस के दिलों को जीतना नहीं है अमीशा पटेल के लिए काफी और फिल्म फेर के बिना नहीं जाएंगी वो गदर टू फिल्म के साथ खेर इन सभी सवालों क जवाब के लिए हमें करना पड़ेगा थोड़ा सा इंतजार लेकिन तब तक फिल्मों के इंतजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी सिनमा की दुनिया से जड़ना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं इस फील में हमारे साथ तो नीचे दिये गए डिस्क्रिप्शन बॉक् किसकी वज़ा से हुई गदर एक ब्लॉक्बस्टर हिट और अनिल शर्मा ने क्या कहा गदर के सीक्वल को लेकर नमस्कार दोस्तो एक बार फिर साब से भी कस्वाकत है बॉली क्राइक स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्कत यागी मुसाफिज जाने वाले फिरना आने वाले चलो एक दूसरे को करे रब के हवाले इस गाने को सुनकर कुछ याद आया जी गदर का इमोशनल सी इसी इमोशन को बरकरार रखते हुए फिल्म के 20 साल पूरे होने के एक खास मौके पर फिल्म के निर्देशा कनिल शर्मा ने कहा ये फिल्म मेरे लिए भगवार की और से दिया गया तौफा है हमने और्डिंस को एक अच्छी लव स्टोरी देने के मकसद से गदर बनाई थी जब जी स्टूडियो के साथ हमने ये शुरू किया था तो हमें अंदासर था कि हम कुछ बड़ा करने जा रही है लेकिन मैंने इस तरह के रिस्पॉंस की उमीद नहीं की थी अनिल शर्मा ने आगे कहा सनी देवल और अमीशा पटेल की परफॉर्मेंस ने फिल्म को शानदार बना दिया शक्तिमान तलवार के विजिन और उत्तम सिंग के संगीत के बिना आज ये फिल्म इस उचाई पर नहीं होती वहीं दोस्तों अनिल शर्मा ने ये भी कहा कि मैं आज बिना किसे बदलाव के फिल्म बना सकता हूँ और ये फिल्म भी बड़ी सफलता होगी बता दे कि इस फिल्म के सीक्वल का लोग बेसर भी से इंतजार कर रही है जो अब शायद दो दश को बाद बनने जा रही है गदर की मेरिकर्स इस समय फिल्म के सीक्वल को ध्यान में रखकर प्लॉटर स्क्रिप्ट पर काम कर रही है फिल्म लीड को लेकर भी बात चीत हो रही है क्योंकि सनी को लीड में लेना इस वक्त के लिए ठीक नहीं होगा जमाने के हिसाब से स्क्रिप्ट और कास्ट दोनों को बदलना लाजمی है डिरिक्टेर अनिल शर्मा ने फिल्म के सीकुल बनाने को लेकर कहा है फिल्म गदर एक प्रेम कथा की बात करें तो साल 2001 की ये सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी इसने सनी देवल के करियर को उच्छाल तो दिया ही था साथ ही अमीशा पटेल को इंडास्ट्री में स्थापित करने में एहम भूमी का भी निभाई थी अमीशा पटेल की ये दूसरी ही फिल्म थी और उनके सकीना के किरदार ने लोगों का दू जीत लिया था ये फिल्म उनके करियर की सबसे यादगार फिल्मों में से एक मानी जाती है इसके म्यूजिक को उत्तम सिंग ने दिया था और शायद इसका म्यूजिक नहीं होता तो गदर इतनी सूपर हिट नहीं होती तो दोस्तों गदर टू में भी उत्तम सिंग और उनकी बेटी प्रीती उत्तम सिंग म्यूजिक देंगे म्यूजिक को दोड़ा वर्ड न्यू टश्ट दिया चाएगा और हो सकता है कि गदर से ही कुछ गानों को लेकर उनके रीमेक बनाए जाए क्योंकि आज कल रीमेक्स का काफी ट्रेंड चल रहा है और हर कोई ट्रेंड में रहना पसंद करता है और गदर के साथ तो ये होना लाजमी भी है क्योंकि गदर के गाने काफी हिट हुए थे तो क्या आप एक बार फिर से गदर जैसे गानों को सुनने के लिए तयार हैं हमें जल्दी से अपने राइक कॉमेंट्स में बताईए साथ ये आप लोग बने रहे हैं मारे साथ और देखते रहे हैं बॉलिग्राद स्टूडियोज को हम फिर हाजर होंगे एक नई वीडियो के साथ में इशा सनी की दिखे की केमिस्ट्री क्या पहले जैसे होगी उनकी केमिस्ट्री और मैं हूँ आपकी दोस्त और होस प्रगति संधा दोस्तों कहते हैं कि जब भी आप किसी भी काम से कोई ब्रेक ले लेते हैं तो उसके बाद आपको उस ब्रेक से वापस ही करना काफी मुश्कल सा हो जाता है ऐसे आक्टर्स जोनोंने प्रेम इंडर्स्टी से काफी बड़ा ब्रेक ले लिया हो और उसके बाद वो अपना कमबैक करने की कोशिश करते हैं वैसे आक्टर्स हो कुछ इस दोर से गुजरना पड़ता है कुछ आए कितनी भी कोशिश कर ले उनके लिए पहले जैसे हालात पैदर करना काफी मुश्किल हो जाता है और वहां कमी ऐसे एक्टर्स होते हैं जो अपने सकेंड इनिंग्स में पहले ऐसा काम कर पाते हैं हालाकि यह काफी मुश्किल है और काफी काम हमें देखने को मिलता है आपको बता दे कुछ ऐसा ही हुआ था एक्टर्स रवीना पर चकीना और तारा सिंग का ये बहतिन कपर जब आया था तो वह आयन एक मोमेंट था गदर पर में एक सूपर हैट फिल्म साबित हुई और उसकी एक लौती वज़े थी उनकी केमिस्ट्री सनी दियोर और अमिशा पटेल की इतनी बहतिन केमिस्ट्री नहीं इस पिल्म के अंदर जान डाल दी थी जाहिर सी बात है कि गदर एक प्रेम कथा थी और इस प्रेम कथा को सनी दियोर और अमिशा पटेल की बहतिन केमिस्ट्री नहीं हिट करवा दिया जहां गदर प्रम के सीक्वल की पूरी तयारी हो चुगी है और यह प्रम जल्दी बड़े पर दिखा कि सवाल उड़ता है क्या पहले ऐसा होगा इन दोनों की बिश्प्यार क्या होगी इनकी केमिस्ट्री उतनी बहतरी जैसे अपने गदर प्रम में देखी दी ताहिस से बात है कि इतनी सालों बाद जब आप किसी के साथ काम करते हैं तो हो सकता है कि आपकी बॉंडिंग पहले बढ़िए और अगर आप भी सिनेमा की दुम्या से जुनना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको ये बदा दे इस फिर्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया चाह रहा है इस फिर्म के लोगों के बीच भारी एक्साइटमेंट और जोज देखनी को मिल रह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपनी दोस्तों के साथ और हां चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अभीनेता सनी दियोल और अभीनेतरी अमीशा पटेल की फिल्म गदर आज भी लोगों के जहन में बेरकरार है यह एक ऐसी फिल्म थी जिसको कोई नहीं भूल सकता है अब फिल्म में दोनों कलाकार की दमदार अदाकारी ने लोगों को अपना दिवाना बना दिया था अब गदर गदर एक प्रेम कथा को अभी लोगों की जुबान पर रहते हैं इस बीच फिल्म गदर के फैंस के लिए एक धमाकेदार गुद्नी हो जा रही है यह खबर सुनकर एक बार फिर 2001 की गदर एक प्रेम कथा की यारे फैंस के दिलों में ताजा हो जाएंगी अब खबरों की माने तो फिल्म गदर का सीक्विल बनाया जा रहा है निर्देशक अनिर्शर्मा की इस प्रतिक्षिर पीडियर ड्रामा फिल्म गदर टू ने लखनाव में फिल्म की शूटिंग को आल्मोस्ट पूरा कर ही लिया है अब फिल्म का दूसरा पार्ट जल ही रिलीज होने वा करें तो फिल्म ने पार्ट टू की लखबग 80% शूटिंग को फूरा कर लिया है बता दे कि सणी दियॉल और अमीशा पटेल्स की स्टारर गदर टूस बार भी उसी जोश और एक नए तजर्बे के साथ पड़्दे पर रिलीज होगी और फिल्म की शूटिंग लखनाव से जुड़े शहर बारग बंकी में स्थित जिला कारागार की में की गई है अब फिल्म के प्रोड्यूजर और नर्देशक ने इस सीक्वल को शूट करने के लिए सरकार से अनुमती ली है पहले ये शूटिंग 16 अपराल को शुरू होनी थी लेकिं कुछ कारणों की वज़े से इसको टाल कर 20 अपराल से शुरू किया गया अब जिसके बाद अब जाकर फिल्म की शूटिंग फाइनली खत्म हो पाई है आपको बता दें कि फिल्म में आक्टरस सनी दियॉल और आक्टरस अमीशा पाटेल एक बार फिर अपने फैंस का दल जीतने के लिए नज़र आई है सनी दियॉल ने अपने इंस्टेडराम हांडल पर वही पुरानी तारा सेंग के लोग में अपनी तिस्वीर भी अपने फैंस के साथ शेयर की है ताकि फैंस अपने पुरानी यादों को ताज़ा कर सके अब इस तस्वीर के साथ क्याप्शन देते हुए आक्टर ने लिखा क केवल कुछ भागिशाली लोगों को ही अग्भूत करदारों के जीवन में वापस लाने का मौका मिलता है अब 20 साल बाद एक बार फ़र से पेश है तारा सेंग आगे उन्होंने लिखा कि फिल्म गदाजू का पहला शीजियूल पूरा करके बहुत ही अच्छा महसूस मैं कर आ रहे हैं तो वही अमीशा भी अपना वही पुराना लुक केरी किया था उन्होंने अब शेयर की गई तस्वीरों में दोनों का लाकार अपनी टीम के साथ ही हमें दिखाई दिये हैं फिल्म गदर का सीक्विल गदर टू इस साल के एंड तक थीटर्स में दस्तक देगा बहुत ही बेस सबरी से इंतजार है अब उमीद है कि इस बार भी फिल्म अपना वही पुराना जादू बिखेरने में काम्याब हो और साथ ही इन दोनों की सुपर हिट जोड़ी को देखने के लिए हर कोई उत्तावला है आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने करना मत भूलिएगा जिल में की गई है गंकी शूटिंग अच्टिस ने किया शेयर किया आपने सोचल मीजिया पेज को हलो फ्रेंद्स वेल्किम बैक टो यॉव फेप्रेट इजिव चानल बॉलगराच स्टूडियो और मैं आपकी होस्ट और दोस्त लीशा चुप्डब हम शुरू करते हैं आज का वीजियो तो मेरे साथ वीजियो के इन तक बने रहिएगा अभिनेता सनी दियोर और अभिनेत्री अमीशा पचेल की फिल्म गदर आज भी लोगों के जहन में बेलकरार है ये के ऐसी फिल्म थी जिसको कोई नहीं भूल सकता है अब फिल्म में दो गदर के फैंस के लिए एक धमागेदार घुद नियूज आरी है ये खबर सुनकर एक बार फिर्ट दोहजार एक की गदर एक प्रेम कथा कि यारे फैंस के दिलों में ताजा हो जाएंगी अब खबरों की माने तो फिल्म गदर का सीक्वल बनाया जा रहा है निर्देशक अन तरपरदेश की राजधानी लखनाओं में फिल्म की शूटिंग चल रही थी जो फाइनली पूली हो चुकी है अब फिल्म गदर टू के सेट पर आ रही खबरों की बात करें तो फिल्म ने पार्ट टू की लगबग 80 पोसेंट शूटिंग को पूड़ा कर लिया है बता दे क अब जिस्वानी दियॉल और अमीशा पटेल्स की स्टारर गदर टू इस बार भी उसी जोश और एक नए तजर्बे के साथ फड़े पर रिलीज होगी और फिल्म की शूटिंग ही लगनाओं से जुड़े श्य है बार्रक बंकी में स्थित जिला कारागार की में की गई है अ अब जिसके बाद अब जागर फिल्म की शूटिंग फाइनली खत्म हो पाई है आपको बता दें कि फिल्म में आक्टिस सनी दियॉल और अक्रस अमीशा पटेल एक बार फिर अपने फैंस का दल जीतने के लिए नज़र आई ही सनी दियॉल ने अपने इंस्टग्राम हांडल पर वही पुरानी तारा सिंग के लग में अपनी तिस्वीर भी अपने फैंस के साथ शेयर की है ताकि फैंस अपने पुरानी यादों को ताजा कर सके अब इस तस्वीर के साथ के अप्शन देते हुए आक्टर ने लिखा कि केवल कुछ भागेशाली लोगों को ही अग्भूत करदारों के जीवन में वापस लाने का मौका मिलता है अब 20 साल बाद एक बार फर से पेश है तारा सिंग आगे उन्होंने लिखा कि फिल्म गताचू का पहला शिजीवल पूरा करके बहुत ही अच्छा महसूस मैं कर रहा हूँ अफिशियल अनॉंस्मेंट के बाद अट्रस अमीशा बचेल ने भी फिल्म के सेट से कुछ तस्वीरे शेयर की थी अब तस्वीरों में जहां एक और सणी दियोल तारा सिंग लुक में नजर आ रहे हैं तो वही अमीशा भी अपना वही पुराना लुक केरी किया था उन्हो की गई तस्वीरों में दोनों कलाकार अपनी टीम के साथ ही हमें दिखाई दिये हैं फिल्म गदर का सीक्विल गदर टू इस साल के एंड तक एटर्स में दस्तक देगा अब फिल्म के रिलीस का दर्शकों को और फैंस को बहुत ही बेस सबरी से इंतजार है अब उमीद है कि इस बार भी फिल्म अपना वही पुराना जादू भी खेलने में कामयाब हो और साथ ही इन दोनों की सुपर हिट जोडी को देखने के लिए हर कोई उत्तावला है ट्रिन्यूटी एरोर करेंगे काम खराब किस एरिया में ध्यान देना है जरूरी हलो दोस्तों मैं हूँ इस्प्रीहा मैं हूँ आज के लिए आपकी होस्ट और दोस्त और आज मैं ख़बर लेकर आए हूँ फिल्म गदर टू के बारे में बहुत समय से जब गदर फिल्म के सीक्वल की बात चल ही रही है तो सभी के जहन में एक ही सवाल है कि क्या गदर फिल्म का सीक्वल एक रीमेक होने वाला है या पिर इसमें हम कहानी को आगे बढ़ते हुए देखने वाले हैं जहां बात आती है पुरानी फिल्मों के सीवल की चाहे वो कूली नमर वन हो या फर जिर्वाज टू हमने हमेशे यह देखा है कि पुरानी फिल्मों के रीमेक से ही इसका सीवल बनाया जाता है और फैन्स ऐसा देखना पसंद भी करते हैं जाहिर सी बात है जब किसी कहानी को आगे बढ़ाया जाता है तो ये एक काफी बड़ा और मुश्किल तास्क होता है क्योंकि ना केवल ये मुश्किल काम है बलकि साथ ही जब किसी पुरानी कहानी को बहुत समय बात बड़े पर दिखाया जाता है तो इसमें बहुत सारी continuity errors भी आने लगती है जी हाँ हम बात कर रहे हैं जब कहानी के बीच में कुछ ऐसे plot points होते हैं जो कुछ कहानी के अंदर confusion पैता कर दें जाहिर सी बात है कि गदर फिल्म जो इतने जादा समय पहले आई थी जब अपनी कहानी को आगे बढ़ाती है तो क्या इसमें पुरानी कहानी के हर उस पहलू को आगे बढ़ाया जा पाएगा उतने ही बहतरीन तरीके से शायद हाँ शायद ना जब सारे actors भी काफी जादा बदल चुके हैं और कहानी का हर एक mode बदल चुका है तो इनी continuity errors को fans हमेशा notice करते हैं और ये film के negative parts में से मानी जाती है लेकिन जाहिर सी बात है कि जब किसी फिल्म को बहुत समय से बनाया जा रहा होता है तो हर एक चीज का अच्छे से ख्याल रखा जाता है और लगता है कि गदर फिल्म के makers भी कुछ ऐसी ही तयारी कर रहे हैं अगर वो गदर 2 में इन सभी continuity errors को ठीक कर पाते हैं और कहानी को एक smooth तरीके से आगे बढ़ा तो गदर 2 एक super hit film होने ही वाली है लेकिन अगर इन में से कोई भी ऐसा plot point हो जो पहले ही कहानी से match ना करता हो तो यह film fans के लिए और देश भर के audience के लिए होने वाली है काफी निराशा की बार लेकिन हम रख रहे हैं गदर 2 से बहुत जादा उमीदें और कर रहे हैं इस film का बेता भी से इंतजार लेकिन लगता है कि यह इंतजार चलेगा थोड़ा लंबा क्योंकि गदर फिल्म के makers हैं इस film को perfection बनाने की होड में और इसके लिए हम हैं काफी excited लेकिन तब तक फिल्मों के इंतजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी cinema के दुनिया से जुरना चा आते हैं तो description box में दिये हुए job link पर क्लिक करें और इस opportunity का भरपूर फाइदा उठाए नहीं बलकि real में भी कभी हिंदू अन्य धर्मों में कभी भी भेदभाव नहीं की है लेकिन हां real में उनके साथ जरूर भेदभाव हुआ अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या रहा भेदभाव से तो जुड़े रहे हमारे इस वीडियो को अंतक देखते रहे बता दे कि सनी सनी देयल कई बार क्रेडिट ना मिलने पर भी खुल कर बात करते रहे हैं सनी देयल कई इंटर्व्यू में स्विकार भी कर चुके हैं कि उन्हें अपनी ब्रांडिंग करनी नहीं आती है जबकि अन्य फिल्म सितारे इसमें आगे निकल जाते हैं हाला कि एक समय ऐसा भी आया कि फिर मैंने अपने एक साथ काम नहीं करने का फैसला किया सनी देयल ने बताया कि श्री देवी और आश्वरिया राय ने मेरे साथ काम करने से इंकार कर दिया था मैंने फिल्म खायल के लिए श्री देवी के अप्रोच किया था लेकिन उन्होंने फिल्म करने से इंकार कर द लेकिन वह मेरे साथ काम नहीं करना चाहती थी शायद सभी ने उनके साथ काम करने के लिए इसले इंकार कर दिया क्योंकि वो पुरुष प्रधान फिल्मों में काम करते थे शायद यही सबसे बड़ी वज़ा थी कि फिल्म गदर ने अनील सर्मा ने एक नई आक्टरिस को लाना पड़ा था हाला कि अमीशा कहोना प्यार के इंडस्ट्री में डेबियो कर चुकी थी लेकिन फिर भी और सब के मुकाबले नहीं थी हाला कि बार में फिल्म घायल और गदर होने के सूपर हिट साबित हुई थी वैसे गदर भी एक पुरुषपधान की फिल्म थी क्योंकि पूरी फिल्म तारा सिंग के किरदार और उसी की कहानी की इदग्रिद घूमती नज़र आई थी तो अब क्या आप फिर से गदर टू को देखना चाहेंगे पुरुषपधान फिल्म में या आपकी बार अनिल शर्मा जुडेंगे इसमें कोई नई विचार के साथ वैसे हमारे हिसाब से तो कहानी वहीं अच्छी होगी जहां सब का स्थाफ लेकर लोग चलेंगे बेसा गदर एक सूपर हिट फिल्म थी लेकिन उस फिल्म में सकीना ने एक एंड तक यह तक कुछ नहीं पूछा था कि वो क्या चाहती है फिल्म के शुरुवात में उससे पिना पूछे किसी ने शादी कर ली और फिर उसे वापस से कोई नया जा गया फिर उसकी दूसरी साधी पकी हो गए और तारा को हर भाव के बड़े अच्छी तरह परदय पर उतारा गया उमीद करते हैं कि गदर टू भी एक नई उप्रोच के साथ आएगी क्योंकि सकीना फिल्म की मा का किरेदार करने जा रही है और बेटे के लिए मा की क्या माइने रखती है यह तो आप अच्छे से जानते हैं तो उमीद है आपको आज की यह वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आने पर आप इसे लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूले तो दोस्तों दोस्तों दो हजार इकिसमें और सची कहानी में नमस्कार दोस्तों मैं मुसाक श्रमा और आपका सागत है बॉल्ग्यार स्टुडियो की हमारी इस नई वीडियो पे तो दोस्तों 2021 में एनाउंस किये गए सिक्वल में से एक था गदर एक प्रेम कथा का सिक्वल किसी भी मूवी के सिक्वल को देखने के लिए पहले पार्ट की स्टोरी जानना उतना ही जरूरी है जितना खाना बनाने से पहले रैस्पी का पता होना वरना स्वात की कमी होने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है बता दुएं की गलर एक प्रेम कथा में इंडिया-पाकिस्तान पार्टेशन के दौरान जुदा हुए खांदानों के द्रस्ट्रे को दिखाया गया था पर इस जुदाएं में मिले थे दो प्रेमी जिनके प्यार सरहत पार था ये दोनों प्रेमियों के किरदार के लिए अनिल शर्मा ने चुना था उस समय की सबसे अन्प्रेडिक्टिबल पेर को सनी दिवल और अमिशा पाटेल को मूवी के गाने उर्जा काले कावा मैं निकला गड़्डी लेके आज की जमाने में भी लोग गुन गुनाते हैं सनी दिवल का हेंटपम उखारने वाला स्थीन लोग कभी भी भूल नहीं सकते हैं पर कहानी को जितना फील्मी बनाया गया या फिर उतना ट्रेजिक दिखाया गया ये प्रेम कथा रियल लाइफ में गदर मुवी गूटा सिंग की जिल्दगी से काफी क्रोज ली जी हाँ दोस्तों रियल नहीं रियल हीरो बूटा सिंग इंडिया और पाकिस्तान की जंग में होने वाले सामाजिक दंगों से जैनाब नाम की मुस्लिम लड़की को पचाते हैं आगे चल करके उन दोनों को एक दूसरी से प्यार हो जाता है और शादी के बाद उनकी दो लड़किया हो जाती हैं जदर में दिखाया गया था कि एक डिकेट के बाद जो पाकिस्तान ऑथर्टी सकीना को उनके बिछले घरवालों से मिलवाने का सोचते हैं तो सकीना को दुरभाग जिवस अपने पती और बेटी को एरपोर्ट पे ही वीजा ना मिलने के कारण अलगिदा बोलना पड़ता है बलकि रियल लाइफ में जैनव और बूटा सिंग की दो बेटियां होती हैं जिन में से एक बूटा सिंग के साथ एरपोर्ट पे ही रुक जाती है और एक जैनव अपने साथ ले जाती है मूवी में सकीना को वापस पाने के लिए एक शर्त रखी जाती है जिसमें तारा सिंग यानि की सनी देवल को हिंदुस्तान मुर्दा बाद बोलना होता है जो ना करते हुए उन्होंने पूरे गाउं से हाता पाई तक करनी थी इसके पीछे अपने देश की बिजती ना सहत हुए पर रियल लाइफ में बूटा सिंग को जबरदस्ती कोई चारा ना होने के वज़ा से अपनी बीवी और बेटी से मिलने के लिए अपना धर्म बदलना पड़ा था वो कहा गया है ना कि हैप्री एंटिंग सिर्फ फिल्मों में ही होती है रियल लाइफ में नहीं जैनब और बूटा सिंग की भी कहाई उन दो प्रेमियों की ही तरह थी जिनका प्रेम अधूरा रह गया बूटा सिंग और जैनब को पाकिस्तान कोट में मुकदमा चला था बूटा सिंग का मानना था कि अगर जैनब को उनके सामने ला दिया जाएगा तो वह है जरूर सबके सामने उनके प्रेम की सच्चाई को कथा को बता देंगे जिसमें जैनब ने बूटा सिंग के विरुध अपने स्टेटमेंट को दिया था और सबको हैरान कर दिया था उनके ये स्टेटमेंट पार्वारिक प्रेशर की वज़र से था जिसे बूटा सिंग की प्रेम कहानी पे पूरे पाकिस्तान के सामने एक फुल स्टॉप लग गया गदर में दिखाया गया है कि कहानी के अंत में दोनों साथ में हो जाते हैं के पिता दोनों को विवाएक जीवन के लिए राजी हो जाते हैं पर रेल लाईफ में बोटा सींग ला जाते हैं उनके प्यार को ना पाने के यह गम उन्हें आत्म हत्या करने पर भी मजबूर कर देता है और यही होता है गदर की रियल लाइफ के हीरो का दुखत अन कहानी को फिल्मों में बदलना एक कला है जो की बहुत इंटर्टेन्मेंट की डिमांड करती है इसी लिए रियल वर्सिस रील का चलन आर भी चलता आ रहा है गदर की अब सीक्वल भी आने वाला है जिसमें तारा सिंग और सकीना मा आदब किता के दूप में दिखाई देंगे वह सकता है कि पार्ट वन की तरह ही सुपर भी कुछ किसी असली इंस्पिरेशन में निर्धारित हो बताया दिया जाए आपको कि सीक्वल में 1972 के इंडिया पाकिस्तान बहुत से निकिल हुई एक ऐसी अंसुनिक इंस्पिरेशन क काल्पनिक वर्जन है आज की इस काल्पनिक और वास्तवेश कहानी के सफर का अंप यहीं होता है आशा है कि आपको बॉलिग्राड स्टुडियोज की ऐसी ही रोजचक वीडियो को प्यार देते रहेंगे क्या गदर का रियल वीरो क्या गदर टू भी वो सकती है किसी रियल लाइफ हीरो से इंस्पायर रियल वर्सिस रियल क्या है अंतर गदर की फिल्मी और सची कहानी में नमस्कार दोस्तों मैं हुसाक श्रमा और आपका स्वागत है बॉलिग्राड स्टुडियोज की हमारी इस नई वीडियो पे दोस्तों 2021 में एनाउंस किये गए सिक्वल में से एक था गदर एक फ्रेम कथा का सिक्वल किसी भी मूवी के सिक्वल को देखने के लिए पहले पार्ट की स्टोरी जानना उतना ही जरूरी है जितना खाना बनाने से पहले रैस्पी का पता होना वरना स्वाद की कमी होने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है बतादवें की गलर एक प्रेम कथा में इंडिया पाकिस्तान पार्टेशन के दोरान जुदा हुए खांदानों के जश्ट्रे को दिखाया गया था पर इस जुदाई में मिले थे दो प्रेमी जिनके प्यार सरहत पार था ये डोनों प्रेमियों के किरदार के लिए अनिल शर्मा ने चुना था उस समय की सबसे अन्प्रेडिक्टिबल पेर को सनी दिवल और अमीशा पाटेल को मूवी के गाने उर्जा काले कावा मैं निकला गड़ी लेके आज के जमाने में भी लोग गुन गुनाते हैं सनी दिवल का हैंटपम उखारने वाला सीन लोग कभी भी भूल नहीं सकते हैं पर कहानी को जितना फिल्मी बनाया गया या फिर उतना ट्रेजिक दिखाया गया ये प्रेम कथा रियल लाइफ में गदर मूवी बूटा सिंग की जिन्दगी से काफी क्रोज ली जी हाँ दोस्तों रियल नहीं रियल हीरो बूटा सिंग इंडिया और पाकिस्तान की जंग में होने वाले सामाजिक दंगों से जैनाव नाम की मुस्लिम लड़की को पचाते हैं चल करके उन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है और शादी के बाद उनकी दो लड़कियां हो जाती हैं गदर में दिखाया गया था कि एक डिकेट के बाद जो पाकिस्तान ऑथर्टी सकीना को उनके बिछले घरवालों से मिलवाने का सोचते हैं तो सकीना को दुर्भ यहां की दो बेटियां होती हैं जिनमें से एक बुटा सिंह के साथ एअर पोरड पर ही रुक जाती है और एक में आंपने साथ लेजाती है मूवी में सकीना को वापस पाने के लिए एक शर्त रखी जाती है जिसमें तारा सिंग यानिकी सनी देवल को हिंदोस्तान मुर्दा बाद बोलना होता है जो ना करते हुए उन्होंने पूरे गाउं से हाता पाई तक करनी थी इसके पीछे अपने देश की बिजती ना सहत हुए पर रियल लाइफ में बूटा सिंग को जबरदस्ती कोई चारा ना होने के वज़ा से अपनी बीवी और बेटी से मिलने के लिए अपना धर्म बदलना पड़ा था वो कहा गया है ना कि हैप्री एंटिंग सिर्फ फिल्मों में ही होती है रियल लाइफ में नहीं जैनब और बूटा सिंग की भी कहाई उन दो प्रेमियों की ही तरह थी जिनका प्रेम अधरूरा रह गया बूटा सिंग और जैनब को पाकिस्तान कोट में मुकदमा चला था बूटा सिंग का मानना था कि अगर जैनब को उनके सामने ला दिया जाएगा तो वह जरूर सब के सामने उनके फ्रेम की सच्चाई को कथा को बता देंगे जिसमें जैनब ने बूटा सिंग के विरुध अपने स्टेटमेंट को दिया था और सब को हैरान कर दिया था उनके ये statement पारिवारिक pressure की वज़र से था जिसे बूटा सिंग की प्रेम कहानी पे पूरे पाकिस्तान के सामने एक फुल स्टॉप लग गया गदल में दिखाया गया है कि कहानी के अंत में दोनों साथ में हो जाते हैं और सखीना के पिता दोनों को वेवाइक जीवन के लिए राजी हो जाते हैं पर रियल लाइफ में बूटा सींग अखेले रह जाते हैं उनके प्यार को ना पाने के ये गम उन्हें आत्म हत्यार करने पे भी मजबूर कर देता है और यही होता है गदर की रियल लाइफ के हीरो का दुखद अन कहानी को फिल्मों में बदलना एक कला है जो की बहुत इंटर्टेन्मेंट की डिमांड करती है इसलिए रियल वर्सिस रील का चलनार भी चलता आ रहा है गदर की अब सिक्वल भी आने वाला है जिसमें तारा सिंग और सकीना मादा पिता के दूप में दिखाई देंगे वो सकता है कि पार्ट वन की तरह ही सुपल भी कुछ किसी असली इंस्पिरेशन में निर्धारित हो बताया दिया जाए आपको कि सिंग्वल में 1972 के इंडिया पाकिस्तान वार से निकिल हुई एक ऐसी अंसुनिक इंस्पिरेशन का काल्पनिक वर्जन है आज की साल्पनिक और वास्तमिक कहानी के सफर का अंस यहीं होता है आशा है कि आपको बॉलिग्राड स्टुडियोज की ऐसे ही रोजचक वीडियोज को प्यार देते रहेंगे इमोशन की कमी पार्टिशन के जाने पर उतकर्ष को खलेगी कमी इमोशन की तो हलो गाईज वलकॉम बैक टी योर फीडियोज यप चानल पॉलिग्राड स्टुडियोज और मैं हूँ आपकी दोस्त और होस पगती सिंधा कहते हैं कि हर पिल्म हमारे अंदर के सीनेमा प्रीवी को जगा दीती है इसके लिए फिल्म में कर चाहे एमोशनल गाने हो या पर एमोशनल सीन्स हो हर किसमे के हमारे अंदर के एमोशन को जगाने की कोशिश करते है लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ फिल्म में इतनी जादा एमोशनल होती है कि हुमारे दिल को छूजाती है ऐसे फिल्मों को हम कई बात देखते है और ऐसे फिल्मों का हिट होना तो बहुत आमसी बात है और लगता है कुछ ऐसा ही हुआ था गदर फिल्म के साथ जीहां हम इशा पटेल और सनी दियौल के फिल्म गदर जो कि पार्टिशन की कहानी को बड़े पड़े पर दिखाती है जहां अब इस फिल्म के सीक्वल में हमें भारत पाकिस्तान के युद को दिखाया जाएगा और कई सालों का एक बड़ा जम्प दिखाया जाएगा तेकने वाली बात यह है कि जहां फैंस को गदर पर्म में इस पार्टिशन से इसना ततर लगाओ था जिसने इस पर्म के कहानी को इतना इंटर्टेनिंग मैना दिया था तो क्या पुछ ऐसा ही होगा गदर के सीक्वल के साथ भी आपको बता दें कि सनी देयॉल, अमिशा पिटेल की यह लव स्टोरी जोटी पहारत और पाकिस्तान की लव स्टोरी थी एक खास लव स्टोरी इसलिए बन गई क्योंकि इसमें पार्टिशन का यह तुर्स दिखाया क्या था जाहिर से बात है कि पार्टिशन को लेकर भारतियों के दिलों और दिमाग में एक अलगी इमोशन से और इसी इमोशन को डैटर ने चगा दिया और गदल पिल्म बन गई एक सूपर हिट पिल्म अब देखने माली बात यह है कि या उतकर शर्मा जोकी सनी दियौर और अभिशा पटल के बेटे का किर्दार निभा रहे पिर से वही इमोशन जगा पाएंगे या भारत पाकिस्तान के स्यूद को लेकर होगी फैंस के इमोशन इतने अरे स्ट्रॉंग कि वो हमारे अंदर के सिनेमा लवर को लेकर आएंगे बाहर इस अभी सवालों के जवाब के लिए हमें करना पड़ेगा गदर टू के रिलीस का इंतिजार लेकिन तब तक के लिए फिल्मों के इंतिजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी सिनेमा की दिने सुझना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तो डिसक्रिप्शन वोक्स में दिए गए जॉब लिंक पे क्लिक कीजिए और इस अप्रोचेटिक आप भरपूर पाइदा उ हम तो भई इस फिल्म को देखने के लिए काफ जब एक्साइड़ है और आप कमेंट करके जरूर बताइएगा अभी के लिए मैं लेती हूँ आप सभी से विदा वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और हाँ चानल को स जबान से मारने की धमकी गदर टू को लेकर क्या बोले धरमेंद्र पाजी नमस्कार दर्शिपों मैं सलुनी वर्मा करती हूँ आप सभी का स्वागत पॉलिवराद स्टूडियो तो चलिए आज हम बात करते हैं वीडियो शुडू करने से पहले ऐसी चीज की जो आपके लि आज हम बात करते हैं फिल्म गदर के बारे में गदर का सीकुल बहुत जल्दाने वाला है और फिल्म को काफी लोग पसंद भी करेंगे रैसा कि आप जानते हैं बॉलिवुड में चल रहा है बॉयकॉट ट्रेंड जी हाँ दोस्तों बॉयकॉट ट्रेंड बहुत जोर शोर से चल रहा है और हर कोई सूपरस्टार इस ट्रेंड की चपेट में आ रहा है फैंस किसी ना किसी फिल्म को बॉयकॉट कर रहे हैं और फिल्म को फ्लॉप कर बारे हैं इसी बीच कई सारे वीडियो इंटरनेट पर वाइरल हो रहे हैं वहीं एक वीडियो वाइरल हुआ जिसमें घर वाले भी तुझे नहीं बचा पाएंगे ये वीडियो काफी जादा वाइरल हो रहा है और इंटरनेट पे से कही सारे वीडियो भी देखने को मिल जाएंगे वहीं जहां कुछ सेक्शन ओफ फैंस काफी जाद एक्साइटेड है फिल्म के लिए कुछ फैंस बिल्कुल भी नहीं चाते फिल्म रिलीज होिं क्योंकि फिल्म एक राष्टरवादी फिल्म है और फिल्म काफी जादा हिट भी हो गी ऑर्डियंस को पसंद भी आएगी इसी बीच धर्मेंद्र पाजी से जब इस सब पे पूछा गया तो धर्मेंद्र पाजी ने कहा मैं गदर्टू के लिए काफी excited हूँ और मैं चाहता हूँ जिससे फिल्म देखनी है वो देखें जिससे नहीं देखनी नहीं देखें उन्होंने ये भी कहा कि वो काफी साल इंडस्ट्री मे कर चुके हैं और हर बार हर किसी को खुश करना तो पॉसिबल नहीं कुछ फैन्स नराज होंगे कुछ खुश भी होंगे इसका मतलब यह नहीं कि वो किसी की इंसल्ट करेंगे यह करारा जवाब सुनने के बाद देखते हैं गदर्टू के हेटर्स का क्या नतीज़ा होने वा स्वागत करने के बाद हमारे एवर्गृन जौनी लीवर जीते की मदद में लग जाएंगे साइब का एड्रेस जीते के पास ओल्रइजी होगा जो कि उनके दोस्तने उन्हें दिया होगा चच्चा की मदद से जीते साइबा के घर तक पहुंच जाएंगे जीहां दोस्तों लेकिन अंदर जाने की उनकी हिम्मत नहीं होगी, इसलिए वो काफी देर तक घर के बाहर खड़े रहेंगे, और बता दिया आपको की थोड़ी देर बाद फूप हमा साल बारिश होगी, जिसमें हमारे आशक जीते भीग जाएंगे साहिबा के इंतिजार में। साहिबा के घर के अंदर उनकी मा बाहर से कपड़े उतार लेंगे और बोलेंगे की पता नहीं, कौन की कौन बहारा है, खाली सड़क पर इतनी बारिश जाने किसका इंतिजार कर रहा है। ये सुनकर साहिबा अपना सारा काम जोड़कर तेजी से खड़की के पास पहुंचेंगी और देखींगी कि उनके इंतिजार में जीते ही बावरे होकर धीग रहे होंगे। ये देखने के बाद दोस्तों आपको बता दे कि सांगबा के आंसों में उसी के आंसों हमें नजर आएंगे। इसलिए वो उनसे इशारे से घर के पीछे की रोज़बर बुलाती और चोरी चुपे उनसे मिलने फौन जाती है। जीते को अपने सामने खड़ा देख वो अपने आशू को नहीं रोग पाती और जोर से उन्हें गले लगा लिती है आपको बताते दोस्तों कि जीते भी उनके साथ इमोशनल हो जाते हैं तोड़ी देर हग चलने के बाद वो बोलती है तुम पागल हो यहां कैसे आगे जिस पर जीते हसकर बोलते हैं सोचा है कि मरने से पहले तुमें यूई मिल लो यह सुनकर दोस्तों आपको बता दे कि साहबा जीते को गर पर जोर की अपकी दे दिती है और कहती है कि कौन मर रहा है तुम तो जीते बोले हाँ एक लड़की है उसे चप्तर नहीं करना बहुटाथ करें तो ऐसा हो भी सकता है कि वो मर जाँ और यह सुनकर दोस्तों बता दे कि साहबा हलका सहम उसकुराती है और कहती है कि हमें पता है कि हम धोके बाज हैं जो ऐसे चले आते हैं बिना किसी कोशिश के जी तहीर सुनकर बात करें साहिबा के चेहरे हलका उपर करते हैं और बोलत हैं किसी की कोई गलती नहीं और वैसे भी अब सब ठीक हो जाएगा हम मिलकर सब ठीक कर लेंगे कि बहुत बड़ी ना ऐसा क्या हुआ वेदर टू की शूटिंग के बदान की सभी चौग है पर वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले आप लोगों को एक इंपोर्टेंट बात बताना चाहते हैं अगर आप भी सिनमा की बनिया से जोड़ना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं त किस्रिप्शिंग कोक्स में देओर जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस ऑपर्चुनेंटी का बर्फूर फादा उठाएं हेलो मैं हूँ पॉर्णे माइल वेल्कम बैक तो बॉलिग्वाग स्टूडियो बॉलिवूड की आइकॉनिक मूवी गदर जिसके सीकूल का इंतजार देश का हर इंसान कर रहा है उससे रिलेटिट एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है और वो अपडेट क्या है चलिए जानते हैं गदर टू को लेकर ओडियंस काफी जादा एक्साइटिड है और ओडियंस ने तो यह तक बोल दिया है कि हम सब मिलकर गदर टू को ब्ल पाकिस्तान आर्मी के हातों बखे जाएगा इसका मतलब यह दोस्तों कि अमीशा पतेल अकिली हिरोई नहीं होगी बल्कि तारा सिंग के बेचे की गर्फ्रेंट का क्यारेक्टर सिम्रत पौर प्ले करने वाली है लोगों ने उनके पहले के काम को भी काफी पसंद किया है इस प्लेशन के क्वेस को साफ दिखाता है आपको बता दे कि गदर्टू की शूटिंग लगनों के साथ साथ कश्मीर की खुप्टूरत वादियों में भी हुई है और यह वाइरल हो रहा वीडियो कश्मीर की शूटिंग के दौरान का ही है जहां एक कश्मीरी मुसलमान गदर् पाकिस्तान तहां रहता है हमारे दिल में जिसे देखकर वहां मौझूद सभी लोग चौक गए और देखते ही देखते उस बंदे के आज पास बीर जुमा हो गई आप लोगों का इस previous fan बाहरे में क्या सोचना है लेट में सेक्षेन ये तो बात हों कोई craziest fan की आम मैं आपको बताती हूं की कहा सनी दियोल को लेकर और हंगामा चल रहा है जरवें 25 जयसे कि आपको पता होगा गदर फिर्म के बाद से पांकिस्तान में और जब से घदर 2 की अनाउंस्मेंट हुए है पांकिसान की जोंता बौक्ला गई है और पांकिसान की मज़वादाथ बीख्ष दीथे जबर को पाकिस्तान पॉलें बॉल्यग्राज गाइं इसके लिए फिल्मेकर चाहें एमोशनल गाने हो या फिर Emotional Scenes हो हर किस्म से हमारे अंदर के Emotion को जगाने की कोशिश करते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ फिल्में इतनी ज़्यादा Emotional होती है वो हमारे दिल को छूजाती है ऐसी फिल्मों को हम कई बार-बार देखते हैं और ऐसी फिल्मों का हिट होना बहुत आम बात है और लगता है कुछ ऐसा ही हुआ था गदर फिल्म के साथ Amisha Patel और Sunny Dayol की फिल्म गदर जो कि पार्टीशन की कहानी को बड़े पर दिखाती है एक ऐसी ही फिल्म थी जहां अब इस फिल्म के सीक्वल से हमें भारत पाकिस्तान की युद्ध को दिखाया जाएगा और कई सालों का एक जम्प दिखाया जाएगा देखने वाली बात ये है कि जहां फैंस को गदर फिल्मों में इसे पार्टीशन से इतना ज्यादा लगाव था जिसने इस फिल्म की कहानी को इतना ज्यादा इंटरेटेनिंग बना दिया था तो क्या अब कुछ ऐसा ही होगा गदर की सीक्वल के साथ आपको बता दे कि सनी देवल अमीशा पटेल की ये लव स्टोरी जो कि भारत और पाकिस्तान की लव स्टोरी थी एक खास लव स्टोरी इसलिए ही बन गई क्योंकि इसमें पार्टीशन का ये ट्विस्ट दिखाया गया था साहिर सी बात है कि पार्टीशन को लेकर भारतियों के दिलों दिमाग में एक अलगी इमोशन है और इसी इमोशन को डाइरेक्टर ने जगा दिया और गदर फिल्म बन गई एक सूपर हिट फिल्म अब देखने वाली बात ये है कि क्या उतकर्श शर्मा जो कि सनी दियोल और अमीशा पटेल के बेटे का किरदार निभा रहे हैं फिर से वही इमोशन जगा पाएंगे क्या भारत पाकिस्तान के इस यूद को लेकर होंगी फैन्स के इमोशन इतने ज़्यादा स्ट्रॉंग कि वो हमारे अंदर के सिनेमा लवर को लेकर आएंगे बाहर इन सबी सवालों के जवाब के लिए हमें करना पड़ेगा थोड़ा सा गदर 2 का रिलीज होने का इंतजार लेकिन तब तक फिल्मों के इंतजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी सिनेमा की दुनिया के साथ जुड़ना चाते हैं और काम करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस अपॉर्चुलिटी का भर पूर फायदा उठाएं और देखते रहिए हमारे चानल बॉलीग्राद स्टुडियोज कौन सा डायलोग था जिसने लोगों का दिल जीत रिया था क्या आने वाले हैं गदर 2 में दोबारा सेम डायलोग गदर का कौन सा डायलोग था जो आज भी याद किया जाता है हेलो दोस्तों मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलीग्राद स्टुडियोज में बॉलीवुड के ये एक्टर न सिर्फ अपने जमाने के सूपरस्टार रहे हैं बलकि हमेशा से ही लोगों के दिलों में एक्शन और रोमेंटिक हीरो की तरह शामिल रहे हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं सनी देवल की सनी देवल को फिल्म गदर में एक रोमेंटिक और अक्शन हीरो के रूप में एक साथ देखा गया था लेकिन सनी का कहना है कि वो फिल्म थी जिसके बाद उनकी मुश्किले बढ़ती ही चली गई आपको बता दे कि सनी देवल अपने समय के सूपर स्टार रहे हैं रोमेंटिक फिल्म से करियर शुरुआत करने वाले सनी की इमेज अक्शन और एक गुसेल हीरो की बन गई सनी देवल की पहचान बॉलिवुड के सबसे बड़े अक्शन हीरो के तौर पर होती है 2001 में आई गदर ने ना सिर्फ सनी देवल को एक अक्शन हीरो बनाया तो वो क्या कहता है एक कागस पर मोहर नहीं लगेगी तो क्या तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा मुझे मेरे बच्चे को उसकी मां से मिलाने से कोई ताकत कोई सरहद नहीं रोक सकती और बेशक उसे कोई रोक भी नहीं पाया, वो गया भी और अपनी बीवी को साथ में भी लाया, लेकिन ऐसा रियल लाइफ में कोई कर दे तो कसम से गदार घोसित कर दिया जाएगा, कितनी अलग है रियल और रियल लाइफ, हम फिल्मों के मुद्दों को दिखा सकते हैं, लेक हमारा हिंदोस्तान जिन्दाबाद है, जिन्दाबाद था और जिन्दाबाद रहेगा, आज भी कभी जब पाकिस्तान और हिंदू में कोई लड़ाई जगड़े की खबरे सामने आती हैं, तो इस डायलोग का इस्तेमाल किया जाता है, अब लव मैरिज हो और इस डायलोग क हैं, जो गदर के हिट हुए, जैसे जिन्द की कितनी भी बेहरेहम क्यों ना हो, जीना तो पढ़ता है मेडम जी, जीना तो पढ़ता है, इसमें तारा सकीना को जिन्द की जीने का पार्ट से पढ़ाता है, जब सकीना और तारा में से किसी को भी नहीं पता था, कि वो दोबा लोग था गदर में आपकी होस्ट दोस्ट लीशा जो प्राइब सब्सक्राइब करती हूं आज इस वीडियो में हम बात करेंगे गदर के बारे में हम शुरू करते हैं आज का वीडियो तो मेरे साथ वीडियो के अंतर बने रहेगा अभिनेता सनी दियॉल और अभिनेत्री अमीशा पचेल की फिल्म गदर आज भी लोगों के जहन में बेरकरार है यह एक ऐसी फिल्म थी जिसको कोई नहीं भूल सकता है अब फिल्म में दोनों कलाकार की दमदार अदाकारी में लोगों को अपना दिवाना बना दिया था अब गदर गदर एक प्रेम कथा को अज भी लोगों की जुबान पर रहते हैं इस बीच फिल्म गदर के फैंस के लिए एक धमाकेदार घुद्नियोज आने ही है यह खबर सुनकर एक बार पर 2001 की गदर एक प्रेम कथा कि यारे फैंस के दिलों में ताजा हो जाएंगी अब खबरों की माने तो फिल्म गदर का सीक्वल बनाया जा रहा है निर्देशक अने शर्मा की इस प्रतिक्षिट पीड ड्रामा फिल्म गदर टू ने लखनाव में फिल्म की शूटिंग को और पर आ रही खबरों की बात करें तो फिल्म ने पार्ट टू की लख भग 80% शूटिंग को पूरा कर लिया है बता दे कि स्वनी दियोल और अमीशा पचेल्स की स्टारर गदर टू इस बार भी उसी जोश और एक नए तज़ूर्बे के साथ पड़्दे पर रिलीज होगी और फिल्म की शूटिंग लगना उसे जुड़ेश्य है बारग बंकी में स्थित जिला कारागार की में की गई है अब फिल्म के प्रोड्यूजर और नरदेशक ने इस सीक्वल को शूट करने के लिए सरकार से अनुमती ली है पहली ये शूटिंग 16 अपराल को शुरू होनी थी लेकिन कुछ कारणों की वज़े से इसको टाल कर 20 अपराल से शुरूट लिया गया अब जिसके बाद अब जागर फिल्म की शूटिंग फाइनली खत्म हो पाई है आपको बता दें कि फिल्म में आक्टरस सनी दियॉल और आक्टरस अमीशा पटेल एक बार फिर अपने फैं को ताजा कर सके अब इस तस्वीर के साथ क्याप्शन देते हुए आक्टर ने लिखा कि केवल कुछ भागेशाली लोगों को ही अग्भूत करदारों के जीवन में वापस लाने का मौका मिलता है अब 20 साल बाद एक बार फर से पेश है तारा से आगे उन्होंने लिखा कि फ तस्वीरों में जहां एक और सणी दियोल तारा से लुक में नजर आ रहे हैं तो वहीं अमीशा भी अपना वही पुराना लुक केरी किया था उन्होंने अब शेयर की गई तस्वीरों में दोनों कलाकार अपनी टीम के साथ ही हमें दिखाई दिये हैं फिल्म गदर का सीक्व अपना वही पुराना जादू बिखेरने में अम्याब हो और साथ ही इन दोनों की सुपर हिट जोड़ी को देखने के लिए हर कोई उत्तावला है सबी पुराने गाने होंगे रीक्रियेट किस सिंगर को मेकर्स कर चुके हैं कंफर्म या फिर तारा सिंग गाएंगी एक गाना दोस्तों, बॉलेवूट का गानों से कितना जादा गहरा नाता है ये बात तो हम सभी जानते है एक जेनरेल मुवी में एक गाना होता है ये बात भी हम सभी जानता है लेकिन बॉलेवूट की फैंटेसी कुछ ऐसी है कि वो literally किसी भी movie में गाने आंट करी देते हैं फिर चाहे वो किसी भी category की film क्यों ना हो उसमें गाने तो होनी चाहिए दोस्तों और यही side effect आज कल जेल रही है हमारी हाली में release हुई film यानि की ब्रहमशास्त्रा हाला कि बात करें दोस्तों फिल्म के जो गाने हैं वो इतने खराब नहीं है और ना ही वो सुनने में खराब लगते हैं लेकिन फिर भी critics का कहना था कि फिल्म की जो story है ना उसमें गानों की खास जरूरत नहीं थी और अगर डाल भी दिये हैं तो वो बहुत गलत जगा पर इनपूच किये गए हैं लेकिन आज के टाइम पे कुछ movies ऐसे तो जरूर हैं जिसके गाने ही फिल्म की असली X-factor होते हैं जैसे अभी हाली में अनाउंस हुई आशिकी 3 इस song-centered फिल्म को तो हम जानते ही हैं इसके super hit गानों के वज़े से बट मैं यहां आज आशिकी 3 की बार नहीं कर रहे हूं दोस्तों बलकि मेरा इशारा है next year आने वाली फिल्म यानि की गदर ठोकी और वैसे तुम सभी जानते हैं कि गदर अपने आक्शन और दमदा स्टोरी लाइन की वज़े से काफी जानी जाती है और फैंस को उमीद भी यही है कि आने वाली फिल्म में हमें कुछ ऐसा देखने को मिल सकता है लेकिन दोस्तों आप ये भूल गए हो कि गदर फिल्म का पूरा नाम था गदर एक प्रेम का था यानि की एक लव स्टोरी और जब लव स्टोरी में ही रूमान्टिक सॉंग्स नहीं होंगे तो कहा होंगे जी हाँ, यानि की आने वाले फिल्म गदेटू में हमें कई रोमांटिक सॉंग्स देखने को और सुनने को मिल सकते हैं लेकिन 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 सबसे पड़ी अपडेट ये है कि सिर्फ रोमांटिक सॉंग्स ही नहीं बलकि हमें आने वाले सीक्वल में पुरानी फिल्म के कई गाने भी सुनने को मिलेंगे हाला कि शुरुआत में दोस्तों ये खबर आई थी कि फिल्म में सिफ एक पुराना गाना ही recreate किया जाएगा और वो होगा तारा सिंग का मैं निकला उनकड़ी लेके जिसे इस बार वो और उसका बेटा दोनों अलग-अलग situations और अलग-अलग locations पर shoot करने की सोच रहे है जी हाँ friends और हो सकता है कि वो उसको करते हुए नजर भी आए लेकिन अभी ये सुनने में आया है कि फिल्म में इसके सिवा दो और गाने भी recreate के जाएंगे और ये गाने होंगे उट्जा काले कावा और मुसाफिर जाने वाले sources की माने तो makers ने इन में से एक गाने के लिए तो singer भी decide कर लिया है जी हाँ friends बिल्कुल सही सुना आपने तिल्म का famous romantic song मुसाफिर जाने वाले के लिए गरम बाग करे makers ने जुबिन नौत याल को decide कर लिया है हाला कि अभी से जुड़ी कोई भी official statement बाहर नहीं आई है लेकिन ये news दोस्तों आपको बता दे कि लगबग confirm है और अगर सच में ऐसा होता है तो ये वाकिल में देखने लाइक होगा कि जो बिन पुराने सोंग को गाने वाले legendary singer यानि की उदिद नरायन को कैसे टकर देंगे फिल्हाल ये तो काफी जादा exciting होने वाला है दोस्तों continuity error करेंगे काम खराब किस एरिया में ध्यान देना है जरूरी हलो दोस्तों मैं हूँ इस्प्रीहा मैं हूँ आज के लिए आपकी होस्ट और दोस्त और आज मैं ख़बर लेकर आएं हूँ फिल्म गदर टू के बारे में बहुत समय से जब गदर फिल्म के सीक्वल की बात चल ही रही है तो सभी के जहन में एक ही सवाल है कि क्या गदर फिल्म का सीक्वल एक रीमेक होने वाला है या पिर इसमें हम कहानी को आगे बढ़ते हुए देखने वाले हैं जहां बात आती है पुरानी फिल्मों के सीक्वल की चाहे वो कूली नमबर वन हो या फिर जिर्वा टू हमने हमेशे ये देखा है कि पुरानी फिल्मों के रीमेक से ही इसका सीक्वल बनाया जाता है और फैंस ऐसा देखना पसंद भी करते हैं दाहिर सी बात है जब किसी कहानी को आगे बढ़ाया जाता है तो ये एक काफी बड़ा और मुश्किल तास्क होता है क्योंकि ना केवल ये मुश्किल काम है बलकि साथ ही जब किसी पुरानी कहानी को बहुत समय बात बड़े परदे पर दिखाया जाता है तो इसमे बहुत सारी continuity errors भी आने लगती है जी हाँ हम बात कर रहे हैं जब कहानी के बीच में कुछ ऐसे plot points होते हैं जो कुछ कहानी के अंदर confusion पैता कर दे जाहिर सी बात है कि गदर फिल्म जो इतने जादा समय पहले आई थी जब अपनी कहानी को आगे बढ़ाती है तो क्या इसमें पुरानी कहानी के हर उस पहलू को आगे बढ़ाया जा पाएगा उतने ही बहतरीन तरीके से शायद हाँ शायद ना जब सारे actors भी काफी जादा बदल चुके हैं और कहानी का हर एक mode बदल चुका है तो इनी continuity errors को fans हमेशा notice करते हैं और यह film के negative parts में से मानी जाती हैं लेकिन जाहिर सी बात है कि जब किसी film को बहुत समय से बनाया जा रहा होता है तो हर एक चीज का अच्छे से ख्याल रखा ज पाते हैं और कहानी को एक smooth तरीके से आगे बढ़ाते हैं तो गदर 2 एक super hit film होने ही वाली है लेकिन अगर इन में से कोई भी ऐसा plot point हो जो पहले ही कहानी से match ना करता हो तो यह film fans के लिए और देश भर के audience के लिए होने वाली है काफी निराशा की बात लेकिन हम रख रहे हैं गदर 2 से बहुत जादा उमीदें और कर रहे हैं इस film का बेतावी से इंतजार लेकिन लगता है कि यह इंतजार चलेगा थोड़ा लंबा क्योंकि गदर फिल्म के makers हैं इस film को perfection बनाने की होड में और इसके लिए हम हैं काफी excited लेकिन तब तक फिल्मों के इंतजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी cinema के दुनिया से जुरना चाहते हैं और यहां काम करना चाहते हैं तो description box में दिये हुए job link पर click करें और अशल मीडिया पर करेगी comeback अमीशा का इंस्टाग्राम फीवर अमीशा पटेल जो कि हमारी बॉलिवूड इंडस्ट्री की एक समय की सबसे टॉब की आक्रस इसमें से एक मानी जाती थी अपनी सुन्दरता से हमें कई बार इंप्रेस कर चुकी हैं जी हां चाहे वो उनकी वो ना प्यार में उनकी बूली सी सूचाव हो जांकी वो नजाकत इसने सकी नारे करिदार को और बहतरीन बना दिया था अमीशा पटेल ने हमें अपनी सुनदर्ता से कई बार इंप्रेस किया है, हम अमीशा पटेल के इंस्टाग्राम पर भी बेहतरीन कमबाक की उमीद कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने आली में काफी जाधा ग्लामरस पिक्चर्स पोस्ट करके इंस्टाग्राम को ताप मांत काफी पड़ा दिया है जी हां चाहे वो उनकी बिकिनी में पिक्चर्स हो या फिर उनकी थ्रोबैक तिक्चर्स हर जगा अमीशा पटेल ही चाही हुई है वो सोशल मीडिया पर अपने आपको काफी जाद आक्टिव दिखा रही है जिसकी वजह से फैंस भी उमीद कर रहे हैं कि आने सबने वाली यह कम बाक गदर फिल्म के सी इक्विल के साथ कि अबात तो हम सब जानते हीं कि आइक wraps उने सालों बात एक बार फिर experienced अबhew पारत पाकीस्तान की थाहानी की कोशिश कर रही हैं तो इस चकर में अपने आपको और कई चीजों में पर रहा है जिन में से सोशल मीडिया पर हमिशा पटे से गदर फिल्म के सीक्वल के बारे में भी कुछ ना कुछ नया पा सकते हैं और साथ ही उनके इस कमबाक को देखने के लिए हम और देश भर की ओडिन्स काफी जाधा एक्साइड़ है क्या फिल्म के पहले इससे जाधा कमाई कर पाएगा इन सबी सवालों के जवाब पाने के लिए हमको करना पड़ेगा लेकिन तब तक आप फिल्मों के इंतिजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको आज का मारा इस वीडियो पसंदाया हो तो इसको लाइक और शेर करें साथी सब्सक्राइब करना ना भूलें बॉलें बॉलिग्राद स्टूडियोज को अबिनेतरी अमीशा पटेल की फिल्म पारे में बॉलेंटर शेर किया अपने सोचल मीजिया पेज़ को गदर आज भी लोगों के जहन में बेरकरार है ये एक ऐसी फिल्म थी जिसको कोई नहीं भूल सकता है अब फिल्म में दोनों कलाकार की दमदार अदकारी ने लोगों को अपना दिवाना बना दिया था अब गदर गदर एक प्रेम कथा को आज भी लोगों की जुबान पर र अब खबरों की माने तो फिल्म गदर का सीक्विल बनाया जा रहा है निर्देशक अनिल शर्मा की इस प्रदिक्षिट पीडियर ड्रामा फिल्म गदर टू ने लखनव में फिल्म की शूटिंग को और मोस्ट पूरा कर ही लिया है अब फिल्म का दूसरा पार्ट जल ही करें तो फिल्म ने पार्ट टू की लखबग 80% शूटिंग को पूरा कर लिया है बता दे कि सवनी दियॉल और अमीशा पटेल्स की स्टार गदर टूस बार भी उसी जोश और एक नए तजर्बे के साथ पड़्दे पर रिलीज होगी और फिल्म की शूटिंग लगना उसे जुड़े शहर बारक बंकी में स्थित जिला कारागार की में की गई है अब फिल्म के प्रोड्यूजर और नर्देशक ने इस सीक्वल को शूट करने के लिए सरकार से अनुमती ली है पहली ये शूटिंग 16 अपराल को शुरू होनी थी लेकिन कछ कारनों की वज़े से इसक एक बार फिर अपने फैंस का दल जीतने के लिए नजर आई है सनी देओन ने अपने इंस्ट्राम हैंडल पर वही पुरानी तारा सिंग के लोग में अपनी तिस्वीर भी अपने फैंस के साथ शेयर की है ताकि फैंस अपने पुरानी यादों को ताजा कर सके अब इस काल बाद एक बार फर से पेश है तारा सिंग आगे उन्होंने लिखा कि फिल्म गदाचू का पहला शीडियूल पूरा करके बहुत ही अच्छा महसूस मैं कर रहा हूं अफिशियल अनाउंस्मेंट के बाद आक्रस अमीशा बटेल ने भी फिल्म के सेक्से कुछ तस्वीरे शेयर की थी अब तस्वीरों में जहां एक और सणी दियोल तारा सिंग में नजर आ रहे हैं तो वही अमीशा भी अपना वही पुराना लुक केरी किया था उन्होंने अब शेयर की गई तस्वीरों में दोनों कलाकार अपनी टीम के साथ ही हमें दिखाई दिये हैं फिल्म ग पुराना जादू बिखेरने में कामयाब हो और साथ ही इन दोनों की सुपर हिट जोडी को देखने के लिए हर कोई उत्तावला है आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइट है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हम फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ लेक ग्राड स्टूडियोज और मैं हूँ आपकी दोस्त और होस प्रगति संधा दोस्तों कहते हैं ना कि जब भी आप किसी भी काम से कोई ब्रेक ले लेते हैं तो उसके बाद आपको उस ब्रेक से वापस ही करना काफी मुश्किल सा हो जाता है ऐसे आक्टर्स जोनोंने प्रम इ सब्सक्राइब करना काफी मुश्किल हो जाता है और वहां कमी ऐसे एकटर्स होते हैं जो अपने सकेंड इनिंग्स में पहले ऐसा काम कर पाते हैं हालों कि यह काफी मुश्किल है cultural काम हमी देखने को मिलता आपको बता दे कुछ एइसा ही हुवा और अब जाकर उस प्रेक से बापस ही कर पाई है कुछ ऐसा ही हो रहा अमिशा पटेल और सनी दियौल के साथ भी जी हां कदर पर्म के साथ हमारे बड़े पड़े पर चटीनो और तारा सिंग का ये बहतिन कपर जब आया था तो वह आयन एक मोमेंट था कदर पर्म में एक सूपर हैट फिल्म साबित हुई और इसकी एक लौती वज़े थी उनकी केमिस्ट्री सनी दियौल और अमिशा पटेल की इतनी बहतिन केमिस्ट्री नहीं इस पिल्म के अंदर जान डाल दी थी जाहिर से बात है कि गदर एक प्रेम कथा थी और इस प्रेम कथा को सनी दियौल और अमिशा पटेल की बहतिन केमिस्ट्री नहीं हिट करवा दिया जहां गदर पर्म के सीक्वल की पूरी तयारी हो चुगी है और ये पर्म जल्दी बड़े परदे पर दिखाई दीगी ये सवाल उड़ता है क्या पहले ऐसा होगा इन दोनों की बिछ प्यार क्या होगी इनकी केमिस्ट्री उतनी बहतरी जैसे अपने गदर प्रम में देखी दी साहिर से बात है कि इसनी सालों बाद जब आप किसी के साथ काम करते हैं तो हो सकता है कि आपकी बॉंडिंग पहले ऐसे ना हो और एक साथ स्कुरीन शेयर करना काफी बड़ी जिम्मदारी होती है तो क्या ऐसा वाकई में होता है या पर नहीं यह तेखनी के लिए हमें करना पड़े का गदर टू की रिलीस का अंतजार लेकिन तब तक के लिए फिल्मों के इंतजार से आगे बढ़िए और अगर आप भी सिनेमा की दुम्या से जुनना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तो इसक्रिप्चर बॉक्स में दिएगे जॉ पारी excitement और जोज देखनी को मिल रहा था अब यह तर्म जब रिलीस होगी तो क्या धमाल होगा इसके लिए तो हमें परम के रिलीस का इंपिस्दार करना ही पड़ेगा लेकिन अब हम तो भाई इस फिल्म को देखने के लिए कासी जादा excited है और आप कमेंट करके जरूर बता स्वागत करता हूँ पॉलिग्रैड स्टूडियोज में बहुत समय से जब गदर फिल्म के सीक्वल की बात चल ही रही थी तो सभी के जहन में एक ही सवाल आया कि क्या गदर फिल्म का सीक्वल एक रिमेक होने वाला है या फिर इसमें हम कहानी को आगे बढ़ते हुए देखन जहां बात आती है पुराने फिल्मों के सीक्वल की चाहे वो कुली नंबर वन हो या फिर जुड़वा टू हमने हमेशा ये देखा है कि पुराने फिल्मों के रिमेक से ही इसका सीक्वल बनाया जाता है और फैंस ऐसा देखना पसंद भी करते हैं जाहिर सी बात है जब किसी continuity error भी आने लगते हैं जी हां हम बात कर रहे हैं जब कहानी के बीच में कुछ ऐसे plot points होते हैं जो कुछ कहानी के अंदर confusion पैदा करते हैं जाहिर से बात है कि गदर फिल्म तो इतने ज्यादा समय पहले आई थी जब अपनी कहानी को आगे बढ़ाती है तो क्या इसमें पुरा continuity error को fans हमेशा notice करते हैं और ये फिल्म के negative parts में से मानी जाती है लेकिन जाहिर से बात है कि जब किसी फिल्म को बहुत समय से बनाया जा रहा होता है तो हर एक चीज का खयाल रखा जाता है और लगता है कि गदर फिल्म के makers भी कुछ ही तैयारी कर रहे हैं अगर वो गदर 2 में इन सभी continuity error को ठीक कर पाते हैं और कहाने को एक smooth तरीके से आगे बढ़ाते हैं तो गदर 2 एक super hit film होने वाली है ही लेकिन अगर इन में से कोई भी ऐसा plot point हो जो पहले की कहानी से match ना करता हुआ हो तो fans के लिए और देश भर के audience के लिए होने वाली है काफी निराशा की बात लेकिन हम रख रहे हैं गदर 2 से बहुत ज़्यादा उमीदे और कर रहे हैं इस फिल्म का बेताबी से इनतजार लेकिन लगता है कि ये इनतजार चलेगा थोड़ा लंबा क्योंकि फिल्म गदर के makers हैं इस फिल्म के perfection बनाने की होड में और इसके लिए हम तो काफी हैं excited लेक आपको बता दे कि इस फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया जा रहा है इस फिल्म के लिए लोगों की बीच भारी excitement और जोस देखने को मिल रहा है अब ये फिल्म जब भी theaters में आएगी क्या धमाका होगा ये तो फिल्म आने के बाद ही पता चलेगा अब हम तो इस फिल दोस्तो मैं हूँ आपकी होस्ट पंकुरी और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है बॉली ग्रैड स्टूडियोज में दोस्तो कुछ फिल्में ऐसी होती है जिनकी कहानी के साथ साथ उनके गानों से भी हमारे दिल के तार बंदे हुए होते हैं कई बार आपने देखा को कुछ खास आराम नहीं देते लेकिन ऐसी exceptional movies बहुत कम देखने को मिलती हैं जो दोनों ही fields में महारती हो यानि स्टोरी तो दमदार हो ही साथ ही उसके बीच में जब गाना आये तो वो भी कहानी में चार चान लगा दे लेकिन ये बात मैं आज के Bollywood को देखकर कह रही बहुत ही आम थी यानि फिल्म में कहानी को दमदार तो दिखाया जाता ही था लेकिन गाने ऐसे कि दिल को छू जाए और उसी वक्ती एक फिल्म थी सणी दो की वन अफ दो बेस्ट आक्शन थ्रिलर प्लस लव स्टोरी फिल्म गदर एक प्रेम कथा ये एक ऐसी मूवी थी ज जो काफे अट्रैक्टिव थी और वो थे इसके गाने फिल्म के शिरुआत में ही हीरो का हिरोईन से मिलते वक्त आने वाला गाना ओ मैं निकला ओ गड़ीले के इतना हिट हुआ था कि लोगों की जुबा पर रस बस गया था जैसे शोर तारा सिंग के गाते वक्त उसके सामने बैठी पब्लिक कर रही थी लेकिन क्या आपको पता है कि ये एक्साइटमेंट अब बहुत जल्द फिल से एक बार महसूस करने वाले हैं वो भी उसके पुराने अंदाज नहीं जी हां क्योंकि वापिस आ रहा है तारा सिंग फिर अपने गाने के साथ फिर एक नई कहानी ल कुछ भर देता है वो नजारा एक बार फिर वापिस देखने को मिलने वाला है हाला कि इस बार इस सौंग को उधित नारायन गाएंगे ऐसी तो कोई खबर अभी तक आई नहीं है लेकिन अगर ऐसा होता है तो इस गाने को एक बार फिर सभी की जुबान चड़ने से कोई नह कुन से सौंग्स हैं और कौन उन्हें गाने वाला है इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा जब मैं आपको मिलूंगे अपनी अगली वीडियो में आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही शोशल मीडिया पर किसने की प्रमोशन शुरू अमीशा सबसे आगे कै से आप देख रहे हैं बॉलिग्राथ स्टूडियोज और मैं हूँ अंकित कहते हैं कि एक बहतरीन मार्केटिंग और प्रमोशन के साथ कोई फिल्म हिट हो सकती है चाहें आप हाली में आई फिल्म ब्रह्मा अस्त्र को ही ले लीजिए इस फिल्म को लेकर फैन से काफी मिलते जिल्ते रीव्यूज देखने को मिल रहे हैं चाहें वो फिल्म के डायलक के बारे में हो या फिर स्टोरी के बारे में लेकिन इस फिल्म को इतनी बहतरीन तरह से मार्केट और प्रमोट किया गया है कि ये फिल्म सारे रिकॉर्ट तोड़ रही है जाहिर से बात है कि किसी भी कि फिल्म को मार्केट या प्रमोट करना एक बहुत ही दिल्चस्प और बहुत ही मुश्किल काम है लेकिन अगर यह काम बहतरीन तरीके से किया जाए तो यह फिल्म को हिट बना सकता है और लगता है यह बात समझ चुकी है हम सब की अमीशा पटेल जी हां गदर फिल्म के साथ अमिशा पटेल ने जहां हम सबका दिल तो जीता है वही लगता है इस समय के साथ इस वॉलिवूड इंडस्ट्री को इतनी बारिकी से जान चुकी है कि वह अपनी फिल्म को सीक्विल की फुल मार्केटिंग कर रही है जी हां जहां गदर के सीक्विल में हमें एक बार फिर से उ ज्यादा समय से बरकरार है और इस फिल्म को कहानी क्या होगी क्या होनी वाला है इन सबका किरिदार पहले की कहानियों से कितना ज्यादा होने वाला है गदर टू का रिष्टा इन सबी सवालों के जवाब के लिए हम और देजभर के फैंस कर रहे हैं गदर टू के रिलीस का इंतजार लेकिन तब तक फिल्मों के इंतजार के आगे बढ़िए और अगर आप भी सिनियमा की दुनिया से जुड़ना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस ऑपरचिनिटी का भर पूर फायद पता चलेगा अब हम तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हैं और आप बताईए हमें कमेंट सेक्षन में अब इसी के साथ मैं अंकिता लेती हूं आप से इजादत तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले अपने पसंददा विल्म बाक टु बॉलिग्राइट स्टूडियो कहते हैं कि एक बहतरीन मार्केटिंग और प्रमोशन के साथ कोई भी फिल्म हो सकती है चाहे आप हाली में आई फिल्म ब्रहमास्त्र को ही ले लिजिए इस फिल्म को लेकर फैंस के काफी मिल्दे जुल्दे रिव्यूस थे चाहे वो फिल्म के डायलोग के बारे में हो या फिर स्टोरी के बारे में लेकिन इस फिल्म को इतनी बहतरीन तरह से मार्केट और प्रमोट किया गया था कि फिल्म सारे रिकॉर्ड तोड रही है जाहिर सी बात है कि कि किसी भी फिल्म को मार्केट या प्रमोट करना एक यहां गदर फिल्म के साथ अमीशा पटेल ने जहां सबका दिल तो जीत ही लिया है वहीं लगता है समय के साथ इस बॉलिवुड इंड्रस्ट्री को वह इतनी बारी की से जान चुकी है कि अब अपनी फिल्म के सीक्वल की पूरी मार्केचिंग कर रही है वो जहां गदर के सीक्वल में हमें एक बार फिर से उतकर्ष, शर्मा, सनी देओल और अमीशा पटेल बड़े परदे पर दिखने वाले हैं वहीं इस फिल्म को लेकर अनॉंसमेंट हो या फिर फैंस के बीच यह सब कुछ काफी ज्यादा समय से बरकरार है और अमीशा पटेल अपने सोशल मीडिया के जरिये कुछ ना कुछ पोस्ट करती जा रही है या कुछ ना कुछ हिंस देती रहती है जिसे फैंस को इस फिल्म के सीक्वल के लिए अभी से एकसाइट देखा जा सकता है जहां कि दिलों दे कर बेकरारी बढ़ती ही जा रही है इस फिल्म की कहानी क्या होगी क्या होने वाला है इन सबका किरदार पहले की कहानी से कितना उने वाला है जोना जाहते हैं तो नीचे description box में दिये हुए job link पर click करें और इस opportunity का भरपूर फायदा उठाएं आपको बता दे कि ये film काफी बड़े level पर बनाई जा रही है इसको इनको लेकर audience के भीज में काफी excitement भी देखने को मिल रहा है आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेर करें ताकि सब्सक्राइब करना ना भूले बॉलिग्राद स्टूडियोज को किस एरिया में ध्यान देना है जरूरी हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बॉलिग्राद स्टूडियोज में कि चाहे वो कुली नंबर वान हो या फिर जुडवा टू हमने देखा कि पुरानी फिल्मों के रीमेक से ही इसका सीकूल बनाया जाता है और फैंस ऐसा देखना पसंद भी करते हैं जाहिर सी बात है जब किसी कहानी को आगे बढ़ाया जाता है तो ये काफी बड़ा टास्क होता है क्योंकि ना केवल ये एक मुश्किल काम है बलकि साथ ही में जब इसी पुरानी कहानी को बहुत समय बड़े पर दिखाया जाता है तो उसमें बहुत सारे continuity errors भी आने लगते हैं हम बात कर रहे हैं जब कहानी के बीच में कुछ ऐसे plot points होते हैं जो कुछ कहानी के अंदर confusion पैदा कर दें जाहिर सी बात है कि गदर फिल्म जो इतने ज्यादा समय पहले आई थी जब अपनी कहानी को आगे बढ़ाती है तो क्या उसमें पुरानी कहानी के हर उस पहलू को आगे बढ़ाया जा पाएगा उतने बहतरीन तरीके से जब सारी actors भी काफी ज्यादा बदल जुके हैं और कहानी का हर एक mode बदल जुके है तो इन ही continuity errors को fans हमेशा notice करते हैं और ये film के negative parts में से माना जाता है लेकिन जाहिर सी बात है कि जब किसी film को बहुत समय से बनाया जा रहा होता है तो हर एक चीज का ख्याल रखा जाता है और लगता है कि gather film के makers भी कुछ ही तयारी कर रहे है अगर वो gather 2 में इन सभी continuity errors को ठीक कर पाते हैं और कहानी को एक smooth तरीके से आगे बढ़ा पाते हैं तो gather 2 के super hit होने को कोई नहीं रोख सकता लेकिन अगर इन में से कोई भी ऐसा plot point हो जो पहले की कहानी से match ना करता हुआ हो तो ये fans के लिए और देश भर के audience के लिए होने वाला है काफी निराश्या वाली बात लेकिन हम रख रहे हैं gather से बहुत ज़्यादा उमीदे और कर रहे हैं इस फिल्म का बिस सब्री से इंतजार लेकिन लगता है कि ये इंतजार थोड़ा लंबा चलेगा क्योंकि gather film के makers हैं इस फिल्म को perfection बनाने की होन में हैं और इसके लिए हम तो हैं काफी excited लेकिन तब तक फिल्मों के इंतजार से आप आगे बढ़िये और अपने सिर्मा की दुनिया से अगर जुड़ना चाते हैं और काम करना चाते हैं तो description box में दिये हुए job link पर क्लिक करें और इस opportunity का भर पूर फायदा उठाएं और देखते रहे हमारे चानल बॉलिग्राज स्टूडियोज वी दे ओल ने गदर टू के बारे में कौन से बड़े खुलासे कर दिये आखिर सनी को गदर टू पर क्यू है बहुत बड़ा भरोसा कि आप बॉक्स ओफिस पर सनी की उमीदों पर ख़ड़ा उतर पाई ये गदर टू हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राज स्टूडियोज में सोनिक अजयार दोसो अगर आप सिनमा की दुनना चाहते हैं और काम करना चाहते हैं दिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये जाब लिंक पर क्लिक करें और इस उपरिचिनिती का फाइदा उठाएं 222 साल भाद सनी देवल की 2001 की ब्लग बॉस्टर फिल्म गदर की अगली कड़ी नई फ्लेवर के साथ वापसी करने को तयार है फिल्म को लेकर काफी उम्मीदे हैं और मेकर्स जल्दी अनिस शर्मा डिरेक्टर फिल्म की रिलीस डेट को अनाउंस भी करने वाले है सनी देवल का कहना है कि गदर जैसी बड़ी फिल्म का सीक्वल बनाना एक चुनौती जैसा है रिपोर्स की माने तो उन्होंने इंट्रिव्यों में खुलासा किया कि शुरुआत करना एक मुश्किल काम था लेकिन मुझे लगता है कि लोग जो चाहते हैं उन्हें सब कुछ मिलेगा सनी दे ओल के चुप के को स्टार्ट दुलकर सर्मान ने भी इस पर बात किये रोणों ने कहा कि ये पूरी तरह से एक नई जनरेशन के लिए बनी है उनकी पिछली कई फिल्मों के सीकॉल बनने की गैरेंटी है लेकिन वो सर्फ इसलिए इने ने बना चाहते क्योंकि इसका दूसा बनना चाहिए उन्होंने कहा हम पार्ट टू करते टाइम चीजों को गरबर कर देते हैं अगर लेखन अच्छा हो तो हमें एक ही पार्ट को दो पार्टों में कर देना चाहिए लेकिन गड़ा टू पर उन्हें पूरा भरोसा है और ये बॉक्स आफिस पर आड़ देगी और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी वैसे गड़ा टू का इंतजार तो सभी कर रहे हैं इस बार कहानी मोड लाएगी पिशली बार तारा अपनी शकीना को लेने पाक स्टान जाएगा स्टार का सीम है इसलिए मज़ा उतना ही उने भाला है और हर कोई चाहता था कि स्टार कास्ट मर्दी न जाए इसलिए तारा बने हैं सनी शकीना बनी है हमारी प्यारे आमीशा पठेल और उतकर शर्मा जो कि अब बड़े हो चुके हैं वह अपने प्यार की लड़ाई लड़ते वह इन नजर आएंगे आप देखना होगा सनी की चीफ बॉक्स ऑफिस पर क्या मचाएगी बवाल मोशन को मिलेगा नया रूप सकीना का बेटा लड़ेगा नहीं लड़ाई थे बारत पाकिस्तान दो ऐसे देश हैं जो की काफिस ज्यादा एक जैसे हैं इसकी वज़ाए इन दोनों देशों में जो लोग रहते हैं वो एक दम एक जैसे हैं और एक ही जगा से आये हैं चाहिस बटवाएं वे हं सब कुछ दुनिया के नक्षे पर तो बाठ दिया हो लेकिन असलास जिंदगी में यहां लोगों को कोई बात नहीं र्टा जामने वा Ett में देखी संदल में हैं यह बात हम सब जानते हैं कि एसी बौठी कम फेल्म यहाई जोक बारत और पाकिस्तान की बीच के प्यार को बड़े पर दिखा पाएं ऐसा ही प्यार गदर फिल्म में दिखाया गया था जी यहां अमीशा पटेल और सनी देओल के स्टोरी ने हम सब का दिल तो जीत ही लिया था और साथ यह में हमें भारत और पाकिस्तान की बीच में एक बहतरीन रिष्टे को दिलों में इस फिल्म की कहानी को लेकर काफी ज्यादा सवाल हैं आपको बता दें कि गदर टू में हम भारत पाकिस्तान की यूद को देखने वाले हैं यह देखना काफी दिल्चस्प होगा कि अमिशा और सनी देओल की बीचे का पिवदार ने भाने वाले उतकर शर्मा इस यूद में हार का सामना किया था तो यह देखना बड़े पड़े पर काफी ज्यादा दिल्चस्प रहेगा कि कैसे यूद की कहानी के साथ हमें प्यार के वह आंगल दिखाएंगे जो कि फिर से इमोशन से हम सब को भर देगी हम सब के लिए काफी दिल्चस्प होने वाला है सफर और क्या गदर टू ऐसी कहानी साबित हो सकती है जो कि इस इमोशन को आगे बढ़ा पाएगी इसके लिए हमें और आपको करना पड़ेगा इस फिल्म के रिलीज होने का इंतजार लेकिन तब तक आप फिल्मों के इंतजार से जरा आगे बढ़िए और अगर आपी दु लोगों के बीच काफी बारी जोश और excitement देखने को मिल रहा है भाई मैं भी इस फिल्म को देखने के excited तो हूँ और आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करें साथ ही सब्सक्राइब करना ना बोलें बॉलें बॉलिगराद स्टूडियो उसको करेंगी साहिबा मना कौन होगा खत्रे में तारा को कैसे मिलेगी खबर हलो दोस्तों मैं हूँ इस प्रिहाब मैं हूँ आज के लिए आपकी होस्ट और दोस्तों आज खबर लेकर आई हूँ ingantic film गदर two के बारे में अपने प्यार के पास पहुचने के बाद जीते साहिबा के घर पहुचेंगे उनके माबाप को मनाने लेकिन क्योंकि साहिबा के माबाप को इसकी खबर पहले से हो जाएगी इसलिए वो उन्हें मना करने के लिए पूरी तरीके से तयार होंगे इस बात से अंजान जीते जोनी के साथ उनके घर पहुँच जाएंगे साहिवा को अपने मा पापा का प्लान तब समझ में आ जाता है जब उनके पास पाकिस्तान आर्मी के जैनरल का कॉल आता है घर आने के लिए क्योंकि वो साहिवा के पापा के काफी जीते को अपते घर से भगाने की ताकि उनको कोई नुकसान ना पहुच जाए लेकिन जीते कंफ्यूज हो जाते हैं और साहिवा के इशारे बिल्कुल समझ नहीं बाते हैं जब तक साहिवा और जीते की बात चल रही होती है तब तक मनीश वादवा यानि आर्मी मेजर वहा क्यों बेटा इस पर जीते नर्वस होकर मुस्कराते हैं और कुछ बोलने चलते हैं लेकिन उससे पहले ही मनीश बोलते हैं अरे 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 साहिवा बीटिया का रिष्टा आया है वो भी पंजाब से इनसे तो बाते करनी बनती हैं ये कहकर वो जोर से जीते की पीट पर थपकी मार कर उन्हें सोफे पर बिठा देते हैं साहिवा ये सब देखकर बहुत डर जाती है और बोल पड़ती है हमें नहीं करनी शादी आप प्लीज यहां से चले जाएं ये सुनकर जीते एकदम से शौक्त हो जाते हैं और बाकी सब भी साहिवा को देखने लगते हैं उन दरसल अभी तक हमें बोलने का मौका नहीं मिला है इसलिए हम बोलना चाहते हैं कि आप लोगों को सही समझ रहे हैं हम यहां साहिवा के साथ रिष्टे के लिए ही बात करने आये थे लेकिन साहिवा की मर्जी के बिना कुछ नहीं होगा ये सुनकर मेजर साहिब जीते का कंध हलका दबा कर बोलते हैं और क्या भाई साहिवा उनकी माबाप की मर्जी के बिना कुछ भी नहीं होगा हम होने ही नहीं देंगे इस बात पर साहिवा के पापा उनसे बोलते हैं कि अरे बेटा यहां तो बाते होती रहेंगी तुम ज़रा चाय नाश्ते का इंतिसाम कराओं अ को घर लेते हैं वो दोनों इस बात से थोड़ा अनकंफिटेबल होते हैं और एक दूसरे को देखते हैं इसके बाद जॉनी बहाने से अपने उपर शर्वत गिरा लेते हैं और साहिवा के पापा से वाश्रूम के लिए पूछते हैं जॉनी के वाश्रूम जाने पर मेजर सा जीते से पूछते हैं कि, तो, हमें पताचला है कि आप जनाब हमारी साहबा से बे इंतहभा मोहत करते हैं, क्यों? तो जीते मेजर साहब और अपने बीच में थोड़ी जगा बनाते हुए बोलते हैं कि, जी हाँ, मोहबगत तो बे इ invert है ही, लेकिन आप चिंता मत करिये हम उनकी और उनके माबाप के मर्जी के बिना कोई भी ऐसा वैसा कदम नहीं उठाएंगे इस पर मेजर हसने रखते हैं और बोलते हैं कि हाँ वो तो हम उठाने लाइक छोरेंगे भी नहीं ये सुनकर जीते बोलते हैं कि आप कहना क्या चाते हैं इधर जीते और मेजर का माहौल गरम हो रहा है और उधर जॉनी वाश्रूम में जाकर कर रहे थी तारा सिंग को इनफॉर्म पाकिस्तान की सिचुएशन का वो उनको फोन करके बताते हैं कि कैसे जीते यहां पाकिस्तान में खत्रे में है और उन दोनों को तारा सिंग की यहां जरूरत है ये सब सुनकर तारा को गुसा आजाता है वो जॉनी को उनके आने तक सिचुएशन सभालने के लिए बोलते हैं ये सब बताकर जैसे ही जॉनी वाश्रूम से निकलते हैं तो वहां वो साहिबा को खड़ा पाते हैं जो कि आसु भरी निगाहों से उन्हें देख रही होती है वो उनसे कहती हैं कि चाचा आप लोग कैसे भी यहां चले जाएए यहां से चले जाएए यह सब एक चाल है जीते को नुकसान पहुचाने की यह बोल कर वो किसी के आने की आहट सुनकर वहां से भाग जाती है अब फिलहार आगे क्या होगा यह तो हम आपको नेक्स वीडियो में ही बता पाएंगे लेकिन तब तक के लिए आप हमें कॉमेंट से बताईए कि आपको क्या लगता है कि कहानी में आगे क्या हो सकता है यह ते ओल ने गदर टू के बारे में कौन से बड़े खुलासे कर दिये आखिर सनी को गदर टू पर क्यों है बहुत बड़ा भरोसा कि आप बॉक्स ओफिस पर सनी की उमीदों पर ख़ड़ा उतर पाईगी गदर टू हेलो फ्रेंड्स आप देखे हैं बॉलीग्रास स्टूडियो में सोनिका जयार दोसो अगर आप सिनमा की दुनिया से जुनना चाहते हैं दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये जॉब लिंक पर क्लिक करें और इस उपिचिनिती का फाइदा उठाएं दोसो बाईस साल भास सनी देवल की 2001 की ब्लगबस्टर फिल्म गदर की अगली कड़ी नई फ्लेवर के साथ वापसी करने को तयार है फिल्म को लेकर काफी उमीदे हैं और मेकर्स जल्दी अनिल शर्मा डिरेक्टर फिल्म की रिलीज डेट को अनाउंस भी करने वाले है सनी देवल का कहना है कि गदर जैसी बड़ी फिल्म का सीक्वल बनाना एक चुनौती जैसा है रिपोर्स की माने तो उन्होंने इंट्रिवियों में खुलासा किया कि शुरुआत करना एक मुश्किल काम था लेकिन मुझे लगता है कि लोग जो चाहते हैं उन्हें सब कुछ मिलेगा सनी दे ओल के चुप के को स्टार्ट दुलकर सर्मान ने भी इस पर बात किये रोणों ने कहा कि ये पूरी तरह से एक नई जनरेशन के लिए बनी है नई जनरेशन को इंट्रिद्यूस कराना ज़रूरी है जब वो देखेंगे तो तब उन्हें पता चलेगा कि आखिर गदर के लिए इतना बवाल मचा क्यों था वहीं दोस्तों आपको बता दे कि सनी दे ओल भी इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है सनी के मताबिक उनकी पिछली कई फिल्मों की सीकूल बनने की गैरेंटी है लेकिन वो सर्फ इसलिए इने ने बना चाहते क्योंकि इसका दूसा पार्ट बनना चाहिए उन्होंने कहा हम पार्ट टू करते टाइम चीजों को गरबर कर देते हैं अगर लेखन अच्छा हो तो हमें एक ही पार्ट को दो पार्टों में कर देना चाहिए लेकिन गड़ा टू पर उन्हें पूरा भरोसा है और ये बॉक्स आफिस पर आड़ देगी और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंदाए स्टार कास सेम है इसलिए मज़ा उतना ही होने भाला है और हर कोई चाहता था कि स्टार कास्ट मर्दी न जाए इसलिए तारा बने है सनी शकीना बनी है हमारी प्यारे अमिशा पठेल और उतकर शर्मा जो कि अब बड़े हो चुके हैं वो अपने प्यार की लड़ाई लड़ कर दिये जाएंगे तारा और सकीना एलो फ्रेंड्स मेशूती और आप देख रहे हैं मॉली ग्राइड स्टूडियोस दो तो 20 साल पहले ना मल्टी स्क्रीन्स वाले सिनिमा घर होते थे और ना ही इतने शोस कि जितने लोग भी किसे फिल्म को पहले दिन ही देखना चाहें त साथ में ही लोगों को लगान भी देखनी थी मेरे बड़े बताते हैं कि उन्होंने ये दोनों फिल्म में एक ही दिन नई दिल्ली में देखी पहले शीना त्रियेटर में लगान देखी फिर वहां से बात कर पहुंचे कनाट प्लेस के फ्लाजा सिनिमा घर जहां उनकी सीजे सिनमा घर के भीतर खड़े होकर सिनमा देख रही थी खड़े होकर फिल्म देखने वाले इन दर्शकों की गिंती तो नहीं हुई होगी लेकिन तब भी फिल्म गदर एक प्रेम कथा ने भारत में सबसे ज्यादा टिकटे बेश्टे का रिकॉर्ड बना दिया था दोस्तों आ दर्मिया 20 साल पहले भी इतनी ही बेरहम हुआ करती थी उस चिलचिलाती गर्मी में भी लोग फिल्म देखने आये ये बहुत बड़ी बात है फिल्म की कहानी का भी हलका सा इशारा सनी ने दिया लेकिन तब बायोपिक शब्त फैशन में नहीं था नहीं तो सनी देओल इसका उखूमत की जबरदस्त कामयाभी ने अनिल शर्मा के सिंदमा का रंग रूप सब मदल दिया इसके बाद अनिल शर्मा ने धरमेंद्र के साथ लगा तार एलाने जंग परिष्टे तेहलका और पुलिस वाला गुंडा जैसे फिल्म में बनाए लेकिन परिष्टे के बाद अ धर्मेंद्र की जोड़ी का असर कम होने लगा था अलिल शर्मा ने जीतेंद्र के साथ फिल मा बनाई और गोविंदा के साथ महराजा दोस्तों आपको आगे बता दें कि इस तरह हमें बिला भारत का तारा से जो हर मजभब से प्यार करता था लेकिन अगर उसके हिंदुस्तान को कोई बुरा भला कहे या उसके बीवी बच्चे को कोई उससे अलग करना चाहे तो वो इसका बदला लिये बिना बात नहीं आता है और इसी देशभक्ती और परिवार के लिए चुनूनी प्यार को लेकर एक बार फिर अनिल गदर का सीक्वल लेकर आ रहे हैं जिसमें पहल पाकिस्तान के आने के बाद जेली पड़ी फिल्ट में दोस्तों दिखाया जाएगा कि तारा को गदार घोशित किया गया क्योंकि वो पाकिस्तानी लड़की के लिए पाकिस्तानीयों की हर बात मानी इसी लिए तारा और सकीना को पंजाब से निकाल दिया जाएगा इन दोन जिसकी भूमिका एक बार फिर जीत यानी उतकर्ष ही निभाएगा। यही उतकर्ष अपने रील माँ बाप को कैसे वापस अपने एक गाउं लाता है, कैसे उन्हें निर्वोश साबित करवाता है और इस बीच को कैसे मिलता है अपनी लव औफ लाइफ से यह सब देखने और जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ, तो आप लोग कितने उतसाहित है यानी एक साइटेड है एक बार फिर इस मूवी को देखने के लिए हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरू बताईए और साथी साथ इस वीडियो को लाइक और शेर कर दीजे और चानल को सबस्क्राइब कर दीजे, मुझे दीजे इजासत लेकिन आप बने रहे हैं बॉलिग्राइट स्टूडियो के साथ, नमस्कार लेकिन इस आइकोनिक मुवी के में दो केरेक्टर को निभाने वाले आक्टर अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, तो क्या उनके केरेक्टर को गदर टू में एंट कर दिया जाएगा, या फिर रिप्लेस किया जाएगा, और कौन से है वो दो केरेक्टर, चलिए जानते हैं फर्स्ट करेक्टर है सनी दियोल के ससुर का यानि कि अगरमबाग करें अमरीश पूरी सर ने अमरीश पूरी ने अश्रफ अली के करेक्टर में जान डाल दी थी आपको बता दे तो ये देखना दिल्चस्थ होगा कि गदर टू के अंदर उनका केरेक्टर किसी और आक्टर से रिप्लेस होता है या नहीं तो ये देखना दिल्चस्थ होगा कि गदर टू के अंदर उनका केरेक्टर किसी और आक्टर से रिप्लेस होता है या कहानी को कुछ इस तरीके से त्विस्ट किया जाएगा कि उनके करेक्टर की जरूरत ही नहीं पढ़ेगी वैसे परेश रावल सनी दोल के ससुर के चरेक्टर प्ले कर सकते हैं क्यूंकि उन्होंने अपनी कई मूवीज में विलन का करेक्टर प्ले किया है और आपको बता दे फ्रेंज उनको विलन के तोर पर ओडियंस ने काफी पसंद भी किया है जैसे 1994 में आई अंदाज अपना अपना में इसके अलावा 2010 में आई आक्रोश फिल्म के लिए उन्हें Z-Sign Award for Best Actor Negative Role का Award भी मिला और आदियंस को उनकी performance काफी पसंद भी आई थी और आपको बता दे फ्रेंज इसलिए परेश रावल अमिशा पटेल के फादर का करेक्टर फ्ले कर सकते है और साथ आपको बता दे दूसरा करेक्टर है सनी दियोल के दोस्त का जो सनी दियोल के साथ पाकिस्तान भी गया था अमिशा पतेल को लाने के लिए जिनका करेक्टर फ्ले किया था आपको बता दे फ्रेंज विवेक शोक ने जिनकी भी मौत हो चुकी है हार्ट अटाक से 2011 में यानि की दारा सिंग के ससुर और दोस्त दोनों में केरेक्टर निभाने वाले आक्टर अब दुनिया में नहीं रहे तो ये देखना होगा कि इन दोनों का केरेक्टर कौन निभाता है और क्या वो आक्टर भी ओडिन्स का दिल जीत पाएगा अपनी आक्टिंग से जैसे अमरीश पूरी सर और विवेक ने इनका जीता था वेल दोस्तो ये देखना काफ़ी इंट्रस्टिंग होगा कि कौन होगे बेन दो केरेक्टर वेल दोस्तो आपको क्या लगता है अमें चलदी से कॉमेंट्स में बताएग पार्टिशन हुआ था या हो रहा है क्या मतलब है इसका किस मानसिक्ता पर फिल्म की कहानी को बनाया जा सकता है क्यों नाराज है हर दूसरा शक्स पार्टिशन से दोस्तो नवशकार मैं हूँ प्रेकाश विश्योकर्मा स्वागत करता हूँ आप सभी का बॉलेगराट इस्टुडियोज सनी देवल की फिल्म गदर एक प्रेम कता ने बीते माहिने ही अपने रिलीज के 20 साल पूरे किये हैं फिल्म के निर्देशक अनिल शर्मा अपने करियर की इस सबसे बड़ी हिट को लेकर हमेशा उत्ताहित रहे हैं फिल्म गदर एक प्रेम कता के रिलीज के 20 साल पूरे होने पर अनिल ने कहा था कि ये फिल्म भले बटवारे के वक्त की हो लेकिन इसमें हमने पाकिस्तान की इज़त का भी पूरा ख्याल रखा वसुदेव कुटुमबकम हमारी परंबरा रही है और पड़ोसी को नीचा दिखाना हमारे संसकार में नहीं है हम पाकिस्तान को फिल्म में कही नीचा नहीं दिखाना चाते हैं और पाकिस्तान के इस वकार को परदे पर पेश करने की हमारी कलपना को अम्विश्पूरी ने साकार कर दिया था उसी तरह आपके बार भी फिल्म को अलग लेवल पर बनाया जाने वाला है डॉक्टर मुल्ला आदम अली द्वरा लिखित किताब पार्टिशन से अगर गदर एक प्रेम कता का पार्ट टू बना होगा तो शायद लोगों तक ये संदेश पहुँच पाए कि पार्टिशन हुआ ही नहीं था या यूँ कहें कि पार्टिशन हो रहा है अगर आपने गौर किया हो तो पार्टिशन में हमेशा पाकिस्तान और भारत के बीच के संबन्द को दिखाय जाता है लेकिन क्या आपको नहीं लगता है कि पार्टिशन तो हम खुद अपने देश में भी कर रहे हैं कहीं धर्म को लेकर कहीं काम तो कहीं जाती और पैसो को लेकर जिस पर अगर गदर्टू की कहानी को लिखा और लोगों तो को पहुँचा जाये तो लोगों तक एक अच्छा मेसेज जा सकता है तो ऐसे कुछ डॉक्टर अदम अली की किताब में जिक्र था जिससे हम गदर्टू की कहानी को सोच सकते हैं कहानी कुछ यूँ थी कि कुर्बान भाई का वास्तविक नाम भी कुर्बान भाई था। बावरी विदुवन्स के बाद अल्प संक्यकों के मन में रजक्ता सुनापात होकलापन घर कर गया। संजीब के शब्दों में कहे तो अविश्वास की ओठ धकेले गए मनुसे मानसिक होकलापन अरजक्ता एवं सुनेपन के अलावा हमेशा दिन रात आतन के साए में दिन बिताने को मजबूर हुए। अपने और अपने मिट्टी से परायपन जैसे अवस्था को पार्टिशन नामक कहानी के जरिये प्रस्तूत करते हैं। कुरवान भाई विवजन के वक्त अपना परिवार, सगे समंदी, बपवती वो संपती सब्ख हो गए। फिर भी वो अपने अतीत को इंसानियत और शराफत के बल पर सहता है। काओ अल्ला का नाम लो। चैन से जीना है तो इन लफड़ों में मत पड़ो। यहां रहना हो तो पानी में रहकर मगर मच्छों से बैर करने से क्या फाइदा। कुर्बान भाई ने अगनी परिक्षा जीत कर जो अपना पन, आत्मा विश्वास, साजता अरजित किये हैं उन्हें योजना बत तरीके से मिटा दिया गया है। तिल मिल चूटते कुर्बान भाई को छटका लगता है गोमिया से। जब वो उन्हें कुर्बान भाई के वज़ाए मिया कहता है एक ही मिनट में वो कुर्बान भाई से मिया कैसे बन गए। कई अगनी परिक्षाओं से गुजरकर जो सम्मान प्यार अर्जित किया है, रोज कीमत चुका कर कजबे में थोड़ा सा अपना पन, थोड़ी सी समाजिक शुरक्षा, थोड़ा सा आत्मविश्वास, थोड़ी सी साज़ता उन्होंने अर्जित की थी, पेल मिल करके बना प्रवत बरदास्ट कर लेते, कम से कम ऐसी अच्छी बात तो नहीं सुननी पड़ती, धिकार है, लानत है ऐसी जिन्दगी पर, या लाह, हिंदुत्व अगादियों को क्या पता कि कुर्वान भाई के अंदर क्या टूटता है, और बुद्धिजी भी कहते हैं, पार्टिशन में रहता है, उसके साथ काम करता है, तो उसे वैसे सम्मान क्यों नहीं मिलता है, जैसे बाकी लोगों को मिलता है, वो क्यों एक पराय देश से आया ही माना जाता है, कहानी में लोगों के बीच हो रहे मनोसमाजिक विभाजन का चित्र की जगया है, ये कहानी संपरदाइक मा इतिहासिक दुरिष्टी के साथ उखाडने की कोशिश करती है। हमारे माननिया सांस्कृतिक जीवन मुल्यों का जो बिगड़न हो रहा है वो निरंतर जारी है। इसमें दंगा या हिंसा और बलतका जैसी चीज़े नहीं है। आम लोग के दरिंदन जीवन सोच और रवार में जो जहर घुला हुआ है ये उसकी कहानी है। उस जहर के कारण कुर्बान भाई जो एक बहतरिन इंसान है एक दिन ये सोचें पर मजबूर हो जाते हैं कि वो मुसल्मान है। ऐसी सोच को गदर में दिखाय जा सकता है कि पहले जो पार्टिशन हुआ सो हुआ लेकिन हर दूसरे इंसान के साथ उसके धर्म के अधार पर उसका बटवार एक निरंतर हो रहा है। अब चाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान। जैसे गदर की कहानी में दिखाया कि तारा सभी धर्मों की रिस्पेक्ट करता है। उसकी लडाई सकिना की परिवार से थी ना कि पाकिस्तान की अवाम से। तो ऐसे में गदर टू में इस कहानी को लेकर इस तरह जाय जा सकता है कि सकिना के साथ तारा के देश यानि हिंदू से बसती है गर जहर घोलने की गलती पाकिसान कर रहा है तो जाहिर से बात है उसमें हिंदुस्तान भी पीछे नहीं है और ये कहानी बेशक गदर के तारा पर सूट करेगी तो दोस्तों आपको क्या लगता है गदटू की कहानी ऐसी हो सकती है अब नेक्स्ट एर की शुडवात और हमें हमेशा बेस्ट ही रहना चाहिए और आठ एक बर फिर से मेरे हाथ लग चुकी है गदर टू मुवी से जुड़ी कई सारी इंट्रोस्टिंग बात ही तो बस देर के इस बात की चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों चहां एक तरफ पिछले कुछ टाइ साबित होगा हाला कि कुछ मुवीज के लिए तो फैन्स भी काफी बेसबरी से वेट कर रहे हैं स्पेशली एक तरफ वो अपनी तेन बड़ी फिल्में लेकर आ रहे हैं वहीं सल्मान खान भी टाइगर 3 में हमें नजर आने वाले हैं साथी आदी पुरुष आनिमल और अगला साल सच में बॉलिवुड के लिए टर्निंग पॉइंट हो सकता है लेकिन साथी लिस्ट में कुछ ऐसे सीक्वल्स भी हैं जो काफी लंबे समय के बाद हमें थीटर्स में देखने को मिलने वाले हैं जिसमें से एक हैं गदर 2 2001 में आई गदर एक बड़ी ब्लॉक बोस तो साबित हुई थी और अब लगभक दो दश्कों के बाद मेकर्स फिर इसके अगले बार्ट को लेकर आ रही हैं हाला कि सनी डियोल अपनी एक ओल्ड ब्लॉक बर्स्ट और मुवी के सीक्वल को लेकर आ चुके हैं गायल 2 2016 में गायल 2 से सभी को काफी ज्याद बाल नहीं दिखा सकी और फैन्स की एक्सपेक्टेशन पर बुरी तरह फेली हो गई और अब सनी पार्टी फिर एक बार अपनी पुरानी फिल्म के सीक्वल को लेकर आ रही हैं और इस बार वो इसके लिए काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट है अभी हाली में उनकी आनी वाली चुप मुवी के एक प्रेस मीट में उन्होंने अपने गदटू को लेकर कुछ बाते साजा करी है जिसमें उन्होंने कहा कि सबसे बहले तो वो फिल्म को लेकर काफी कॉन्फिडेंट है बड़ी फिल्मों के सीक्वल ज्यादा तर अपनी आक्रस की वजह से चरचा में आ जा साथी उन्होंने बताया कि वो अल्रेडी फिल्म के लखनाव स्केडियूल को पूरा कर चुके हैं और नेक्स्ट मन्थ यानि औक्टोबर में वो उसके अगले स्केडियूल को स्टार्ट करेंगे और डेसेंबर तक वो उसे राप अप कर देंगे लेकिन उसके साथ ही उन्हो को रिलीज करते हैं या नहीं यह कहना अभी तो थोड़ा मुश्किल है लेकिन अगर ऐसा होता है तो बेशक बेशक नई जेनरेशन को भी गदर जैसे मास्टर पीस को एक बार फिर एक्सपीरेंस करने का मौका मिलेगा फिलहाल मुवी अगले साल की शुरुवात में रिलीज की जाएगी और इसकी ओफिर्शल रिलीज डेट क्या होती है ये साल के एंड तक पता चल रही जाएगा फिलहाल आप भी हमें कॉमेंट में बताएं कि गदर मुवी दोबारा रिलीज होनी चाहिए या नहीं आप अपने ओपीनियन हमारे साथ जरूर शेयर करें हम फिर मिले एक नई वीजियो के साथ तब तक खुश रहें और सिफ रहें बाबाई गदर होगी फिर से रिलीज क्या नेक्स्ट येर की शिरुवात में रिलीज होगी फिल्म क्या सीक्वल से पहले थेयर्टर में लगेगी पुरानी गदर क्यों फिल्म को लेकर सनी है इतने कॉन्फिड दोस्तों जहां एक तरफ पिछले कुछ टाइम से बॉलिवुड के दिन कुछ अच्छे नहीं चल रहे हैं वहीं फिल्म इंडस्ट्री नेक्स्ट येर अपने कई बड़े प्रोजेक्ट्स को लेकर एक्साइटर हैं कई आक्टर्स और फिल्मेकर्स ये क्लेम करते नजर आ र सकीना के रोल में हमेशा पटेल ने भी इंडस्ट्री में तैल का मचा दिया था गदर फिल्म को डारेक्ट किया था अनिल शर्मा वो अब इसका सीक्वल लेकर आने वाले हैं अब गदर टू को लेकर एक नई डिटेल सामने आई है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कहा जा अनिल शर्मा की गदर टू नवंबर दो तक फ्लोर पर आ जाएगी खबरी ये भी है कि गदर टू की तैयारिया तो शुर हो चुकी है रिपोर्ट्स का ये भी कहना कि गदर का सीक्वल जी स्टूडियो के साथ मिलकर प्रोड्यूस किया जाएगा अब तक कि मिली जानकारी के मुताबिक सनी देओल और हमिशा पटेल के साथ उतकर्ष भी वापसी करने जा रहे हैं उतकर्ष ने गदर में तारा सिंग और सकीना के बेटे का कारेक्टर प्ले किया था हनिल शर्मा गदर टू के अलावा अपने का भी सीक्वल लेकर आ रहे हैं अपने टू में सनी देओल नेशनल फाइटर से लड़ती हुए भी दिखाई देंगे जिसके लिए उन्होंने पूरी कमर कस ली है काफी समय से करन इसकी तैयारिया भी कर रहे थे वेल बात करें गदर की तो कहा जा रहे है कि गदर टू में भी सनी देओल एक बार फिर से पाकिस्तान जाएंगे जहां तो देखने वाली बात होगी वेल आपको इस बार में क्या कहना है नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राज शेयर करें थैंक्यू सो मच देखते रहे हैं पॉलिग्राड स्टूडियो स्टिंग हाथ लिए हतोड़ा लिए पीडी जीप पर टूट पड़ता है अंचर तिंचर भी खेट के रंग देता है बीते कुछ समय से हतोड़ी को वीर स्ट्रिब इंडियन स्रेमाने कुछ जादा ही जखनी है केजिए पकाइट पॉपलर सीन है जहां रॉकी हतोड़े से अ सनी शन्मा ने बताई है उन्होंने इवेंट के दौरान कहा प्रमें एक सीन है जहां सनी द्योल हतोड़े के साथ अक्षन करते हैं एक दिन हमारी 10-15 नोग की टींग साथ में बैकी थी मैंने उसे पूछा जो बोल्लवुड और साउट की बड़े-बड़े हीरो है वो ये सीन करते तो फिर क्यासा बगता उन्होंने कहा वोनों करते तो भी अच्छा लगता लेकिन जैसे सनी सन लग रहे हैं पैसा कोई नहीं लगता लेकिन यह आइडिया मैंने साउट के फिल्मों से ही लिया है क्योंकि गदर एक रोमांस आक्षिन ड्रमा पर में तो इसमें इंस्पि गदर टू को लेकर सनी देवाल से मिले उन्होंने बताया जब मैं नरेशन को लीकर उनसे मिला तब उन्होंने मुझस से पूछा शर्मा जी हम गदर टू क्यों बना रहे हैं गदर इतनी बड़ी हट है उसकी एक लेगिसी है तब मैंने कहा क्यूंकि पूरा हिंदूस्तान च अंधे से आसु आ गए इसी नोट से गदर्टू की शुरुबात हुई सनी ने इसी इवेंट के दौरान कहा था कि वो गदर्टू करने से पहले डर रहे थे गदर सनी की करियरती सबसे बड़ी पल्म है उससे चूड़ी एक मजबूत फैन फॉल्लॉइंग है सनी को चंता थी कि इसी वज़ा से वो जिजब करहे थी थोड़ी से डर रहे थे अलाकि अन्य शर्मा ने उन्हें कहानी सुनाई और वो फिल्म करने के लिए रासी भी हो गया बता दे कि गदर्टू में सनी दियोल अमीशा पटेग और उतकर शर्मा के साथ इस बार सम्रत कौर और मनीश संग्रत फिल्म में उतकर्ष की क्यारक्टर जीते की अपोजिट हूंगी तो आप हमें ये वदाई कि आप इस फिल्म के लिए कितने एकसाइड़ है ताथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो फो लाइक बशर करना मन भूलिए गा आज किनी बस इतना नहीं मैं का सीक्वल लेकर आ रहे है सनी दे और अवीशा पर टेल उतकर शर्मा और डिरेक्टर अनिल शर्मा फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है और ओडियंस को इस फिल्म का जतना इंतजार है उतना ही इन सब को भी है पर पता नहीं कुछ लोगों को एक तक क्यूं लगा कि अ अपने फिल्म के रिलीस डेट बदल देंगे फर ऐसा कुछ भी नहीं है वलकि अनिल शर्मा इग्यारागर्स 2030 को ही अपने फिल्म रिलीस करेंगे अनिल और सनी ने तो यहीं कहा है कि इस फिल्म के साथ कोई और फिल्म आ रही है तो उसे आने दीजे पर हमारी रिलीस डेट म कोई बदलाब नहीं होगा audience की feelings के साथ कोई छेड़ छाड़ नहीं होगी क्योंकि ये बेसबरी से इस film का इंतिजार कर रहे है अब अगर देखा जाए तो इस film के साथ रनमीर कपूर की Animal 11 अगस्त को ही release होने वाली है ऐसा कहा गया था पता नहीं अब Animal के नेकर्स पीछे हटेंगे या फिर नहीं Gather 2 के डिरेक्टर अनिल शर्मा का ये कहना है कि Gather 2 एक emotion है और film का post production का काम भी शुरू है तो इसी के वीच पैल्म की release date को किसी और film की वजल से बदम देना ये नहीं हो सकता ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि अजय देवगन की फिल्म मैदा जो जूल में release होने वादी है उसके release date भी शायद बदल दी जा सकती है तो इसी में ऐसी खबरे आ रही है पर अनिल ने उस पर ब्रेक लगा दिया है हिंदुस्तान जिन्दाबाद है जिन्दाबाद था और जिन्दाबाद रहेगा ये नारे हमाए 11 अगस्त को ही सुनाई देंगे अनिल शर्भा की हां में सनी देवन ने भी हां में हां मिला दी है अब देखते हैं कि अनिल शर्भा का ये यकीन उनका कितना फाइदा कराता है और क्या ये फिल्म ओडियल्स को पसंद नाती है या फिर नहीं फिलाल के लिए आप बताईए कि आपकी अपनी क्या राय है अब एक कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताईए और जाते जाते इस साली वीडियो को पड़िए था तो वहीं ये साल बॉल वुट के लिए अच्छा साबित हो रहा है साल के शुरुआत धमाकेदार फिल्मों से हुई आली में चार साल बाद परदे पर पठान बनकर उद्रे शारुक खान ने वॉक्स ओफिस पर गरदा उड़ा दिया तो वहीं अब दर्शकों को भाईजान के फिल्म किसी का भाई किसी की जान का इंतजार है फिल्मों को लेकर खासा बस देखने को मिल रहा है वहीं कुछ लोग सनी की कदर टू का इंतजार भी जोरो शोरो से कर रहे हैं ऐसे में दोनों फल्मों के फैंस के लिए शानदार खबर सामने आ रही है खबर है कि भाईजान के पल्म में सनी दिवल दिखाई देने वाले हैं आईए समझाते हैं क्या है पूरा मामला 21 अप्रायल को सल्मान के फल्म किसी का भाई किसी की जान परडीस होने वाली है इस बात को लेकर फैंस में काफी खुशी है इस बारे में जानकारी ओल्वेस बॉलिवोड ने अपने एक ट्वीट के तरिये दी है इस ट्वीट में बताया गया है कि सल्मान खान ने सनी दिवल के साथ अपनी दोस्ती को निभाया है गदर टू का टीजर किसी का भाई किसी की जान के साथ अटैच किया जाएगा सल्मान खान के फिल्म किसी का भाई किसी की जान को देखने आए दर्शकों को बड़ा सर्प्राइज मिलेगा दर्शक बड़े पड़े पर सनी दियौल की फिल्म का टीजर देखने का लुफ्ट उठा सकेंगे 2001 में रिलीज हुई फिल्म गदर ने बॉक्स ओपर्स पर गंदा उड़ा दिया था लोगों को फिल्म की कहानी भी खोब पसंद आई थी फिल्म ने रिलीज के साथ ही बॉक्स ओपर्स पर अपलता के जंडे गार दिये थे फिल्म में दिखाई गई लव स्टोडी ने लोगों का दिल जीत लिया था अब फिल्म के दूसरे पार्ट को लेकर लोग एक्साइटेड है गदर टू 11 अगर 2023 को रिलीज होगी अनिल शर्मा की निर्देशित गदर टू 2001 की गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल है फिल्म में अनिल शर्मा के बेटे उतकर शर्मा भी होंगे जिन्होंने पहले पार्ट में सनी और अमिशा के बेटे की फुमिका निभाई थी तो आप गदर टू का इंदिसार कितनी बेसबरी से कर रहे हैं ये हमें कॉमेंट्स में जरूर बताए साथी वीडियो अची लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मैं प्रगती मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में सेफ रही है बसकुराती रही है वाबा मैं रीप्लेस नहीं करनी वाला इसके साथ-साथ उन्हों ने ये भी कहा कि पाकिस्तान को महारास्ट और लखनव में क्रियेट किया गया है जिसमें लखनव में 50 दिन का स्केडियूल था तो महारास्ट में 25 दिन का वैसे जबरदस्त आक्षन सीक्वन्स शूट होने वाले हैं इसके बारे में मनीश ने ये कहा कि गदटू के लिए तीन आक्षन डारेक्टर्स काम करें हैं उनके नाम है तीनू वर्मा, रवी वर्मा और शाम कौशल तीनों ने अलग-अलग आक्षन सीक्वन्स शूट किये हैं महारास्ट्रो में पाकिसान आर्मी का एक जबरदस्त आक्षन सीक्वन्स शूट किया गया है जिसके लिए 500 से 700 जूलियर आर्टिस ने काम किया है वैसे अपने लुक को लेकर मनीश ने यही कहा कि कोई प्रोस्थेटिक इस्तिमाल नहीं किया गया है सर्फ मूझे रखी है दो तीन अलग लुक्स होने वाले हैं तो मनीश अपनी खारेक्टर को लेकर काफी एक्साइटेड़ और पठा में भी उनके काम को काफी ज्यादा सराहा गया है तो देखते हैं कि गदर टू में वो किस तरह का जादू हो अब इस दुनिया में नहीं है इसी है उनकी जगव पठान अविनेता मनीश वाध्वा खलायक के रूप में लेंगे और इस फिल्म में नजर आएंगे फिल्म के स्टार कास्ट में जबसे मनीश वाध्वा का नाम आया है तब से नगतार उनकी तुन्ना अमरीश पुरी से की जा रही है इससे एक्टर पर अपने किर्दार के साथ नयाय करने का काफी ज्यादा दबाव बना साथी अभी हाली में एक इंटर्व्यू में एक्टर ने फिल्म और अपने किर्दार से जुड़ी कुछ इंसाइक दीटेल्स शेयर की मनीश वाध्वा ने कहा अमरीश जी ने अर्श्रफ अली की भूमी का निभाई और वो सकीना के पिता बने मेरी उनसे तुन्ड़ नहीं की जा सकती फिल्म में मेरा किर्दार एक पाकिस्तानी जेनरल का है और फिल्म में 24 साल बात की कहानी दिखाई जाएगी फिल्म की नई कहानी में मेरा किर्दार बेरकुल अलग है मनीश ने गदर 2 दखकथा कंटिनियूस के एक्शन सीक्विल्स के बारे में खाव जानकारी भी साचा की अमिलेता ने कहा कि तीन लोग टीनू वर्मा, श्याम कौशर और रवीम वर्मा फिल्म के एक्शन द्रिश्यों पर तामतर रहे हैं गदर 2 2001 में आई फिल्म गदर का सीक्वल है, फिल्म में सनी देउल, अमिशा पटेल और उतकर शर्मा मुख्य भूमिकावे हैं सेंद की घोशना अक्टूबर 2021 में की गए थी, गदर 2 मुख्य रूप से तारा सिंग के अपने बेटे चरन जीत के साथ अटूट बंधन पर केंद्रित होगी, जिसे उसके माता पिता प्यार से जीते कहते हैं गदर 2 की कहानी 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए संगर्ष की कहानी का फोकस होगा, जो 20 साल आगे बढ़ेगा तारा सिंग सरहत पार करेंगे, लेकिन इस बार सकीना के लिए नहीं, बलकि उसके बिना और अपने बेटे के लिए करेंगे ये फिल्मे 11 अगस्त को सिनमा घरों में दस्तक देने के लिए पूरी तरह से तयार है, आपका इस बार में क्या कहना है, तो पड़ा पड़ से बताईए कॉमेंट सेक्षन में, और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजे, लाइक और शेयर और चानल को सबस्राइक करना अब बिल्कुल ना भूलिये और मुझे यानि शूति को दीजे जाज़त, नमस्तों ने इस तरह 22 जगा को मार्क करके रखिया है, जिसे एरिया ओफ डेफरिंग परसेप्शन कहा जाता है, एलो सी के बगल में पश्चिम लदाख, हिमाचल प्रदेश और उत्राखंट का 23 इलाके एरिया ओफ डेफरिंग परसेप्शन में आते हैं, इन इलाकों में दोनों ही देश एक दूसरे की से नाओ को अपने अपने दावे वाली सीमा पर पेट्रॉलिंग करने की इजाज़त देते रहे हैं, कभी कभी मेजर जेनरल लेवल की भी मीटिंग वहां होती है, इ दोनों ही देशों की आर्मी L.A.C. पर पेट्रॉलिंग के दौरान पहले से कुछ फिक्स उपायों का पालन करती है, उसके बाद और भी कई ऐसे टॉपिक्स पर डिसिजन करती है, जिनहें confidence building majors कहा जाता है, और तो और अलग अलग दावों वाले 23 इलाकों में इनका खास तो स्टेप धीरे धीरे दोनों से नाव के पीछे हटने से लेकर हर तरह के तनाव कम किये जाने थे, और ये प्रोसेस काफी लंबा चलता है, इस प्रोसेस की progress चेक करने के दौरान भी 15 जून की रात को लड़ाई हो जाती है, और दोनों और से कई सैनिक मारे जाते है, इंजन से सेना पहाडियों पर लड़ने के लिए पूरी तरहां से trained, अनुभवी और confidence से भरे हुए थे, सेना पूरी तरहां तयार थी और अपनी सिमाओ की रक्षा करने में सक्षम भी थी, और आज तक है भी, आर्मी हमेशा बुरे से बुरे situation से निपटने के लिए अपनी योजना ब एक बड़े operation में बदलने के chances रहेंगे और फिर ये सिर्फ एक इलाके तक सीमित नहीं रहेगी, इसका डायरा बढ़ सकता है, तो ऐसे में high level meeting में ही ये final होगा कि देश के फायदे में सेना किस range तक action ले सकती है, तो दोस्तों कुछ ऐसा ही होने वाला है फिल्म गदर 2 में, त बहुत ही अलग होने वाला है और उनका ये रोल और पठान का जेनरल का रोल काफी अलग है, उनके किरिदार को अश्रफ अली के किरिदार से compare भी किया गया, यानि कि अमरीश पूरी के किरिदार से, पर इस पर मनीश ने यही कहा कि मैं जेनरल का किरिदार निभा रहा हूँ, मेरा किरेदार अलग है और अमरीश जी ने जो किरेदार ने भाया वो अलग था उनकी किरेदार को मैं रीपलेस नहीं करनी वाला इसके साथ-साथ उन्हों ने ये भी कहा कि पाकिस्तान को महारास्ट और लखनव में create किया गया है जिसमें लखनों में 50 दिन का स्केडूल था तो महारास्ट्र में 25 दिन का वैसे जबरदस्त आक्षन सीक्वन्स शूट होने वाले हैं इसके बारे में मनीश ने ये कहा कि गदटू के लिए 3 आक्षन डारेक्टर्स काम करे हैं उनके नाम है तीनु वर्मा, रवी वर्मा और शाम कौशल तीनों ने अलग-अलग आक्षन सीक्वन्स शूट किये हैं महारास्ट्र में पाकिसान आर्मी का एक जबरदस्त आक्षन सीक्वन्स शूट किया गया है जिसके लिए 500 से 700 जूलियर आर्टिस ने काम किया है वैसे अपने लुक को लेकर मनीश ने यही कहा कि कोई प्रोस्थेटिक इस्तिमाल नहीं किया गया है सर्फ मूझे रखी हैं दो-तीन अलग लुक्स होने वाले हैं तो मनीश अपनी खारक्टर को लेकर काफी एकसाइटेटर पठां में भी उनके काम को काफी ज्यादा सराहा गया है बहुत ज्यादा शौक हो जाता है और उसे काफी ज्यादा गुसा भी आता है पर वो उस टाइम उस कमरे से बाहर चला जाता है तारा सिंग के जाने के थोड़े देर के बाils रवी वॉश्चुम से बाहरा आता है एब वो अपनी नकली दाड़ी को डूने लगता है लेकिन उसे वो नकली दाड़ी कैसे मिलती क्योंकि अब तो वो तारा सिंग के हात में लग चुकी थी और वो ये सब ढूनी रहा होता है कि पीछे से आवाज आती है कि क्या तुम इसको ढून रहे हो इस आवाज को सुनने के बाद रवी डरते हुए पीछे मुड़ता है और वो देखता है कि तारा सिंग यानि सनी डियॉल के हाथ में उसकी वही नकली दाड़ी थी ये देखने के बाद वो बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है और वो कुछ बोल पाता वैसे ही तारा सिंग उसको मारने लगता है अब शोर की अवाज सुनने के बाद शकीना भी जल्दी से कमरे में आ जाती है तो वो इस लड़ाई को किसी तरीके से रोग देती है लेकिन ये क्या तारा सिंग तो रवी यानि अतुल कुल करनी की कोई बात ही सुनने को ready नहीं था फिर काफी जादा रिक्वेस्ट करने के बाद रवी यानि अतुल कुल करनी अपनी बात बोलता है कि वो एक raw agent है और वो अपना ID card भी दिखाता है जिसके बाद वो अपनी mission के बारे में सब कुछ बता देता है कि कैसे इंडिया पे बहुत ही बड़ा खत्रा मंडरा रहा है जिसके लिए उने शकीना की मदर चाहिए ताकि वो पाकिस्तान जाकर information निकाल सके लेकिन ये क्या ये बाद सुनने के बाद तो तारा सिंग को और ज़्यादा घुसरा आ जाता है और वो उसे बोलता है कि तुम अभी क्या भी मेरे घर से निकल जाओ हमें कुछ नहीं करना इस mission के साथ अब बहुत जादा ट्राइ करता है रवी की तारा सिंग उसकी बाद समझ जाया और उसकी बाद मान ले लेकिन तारा सिंग अपने परिवार को बिल्कुल भी खत्रे में नहीं डालना चाहता वो उसको घर से निकाली रहा था कि पीछे से एक आवाज आती है जाओंगी यह वाज होती है शकीना की शकीना बोलती है कि मैं पाकिस्तान जरूर जाओंगी और इंडिया के लिए ये काम करूंगी अब शकीना के मुह से ये सारी बाते सुनने के बाद तारा सिंग काफी जादा शौक हो जाता है अब क्या तारा सिंग बदल पाएगा शकीना का फैसला और कैसे करेगी शकीना इस मिशन को पूरा दोस्तों वॉलिवड इंडस्ट्री की ब्लोगबस्टर फिल्म गदर का सीक्वल गदर टू सिनिमा घरों में 11 अगस 2023 को रिलीज होने वाला है लोगों को एक बार फिर सनी देओल और अमीशा पतेल की जोडी जम कर एंटर्टेन करने वाली है लोग इस फिल्म की रिलीज होने का भी सब्री से इंतजार कर रहे हैं इसे बीच सनी देओल और अमीशा पतेल ने अपने सोशल मेरी अकाउन से फिल्म गदर टू से जुड़ा अपडेट शेयर किया है दोस्तों असल में फिल्म में अपने प्रीक्वल के हिट सॉंग उर्जा काले कावा और दूसरे सॉंग को एक अलग वर्जन को शामिल करने का प्लान मेकर्स ने बना लिया है गदर एक प्रेम कथा में कुछ बहतरीन धुने भी थी जिने लोग आज भी गुन गुनाते हैं दोस्तों रिलीज हुई इस फिल्म में उर्जा काले कावा और मैं निकला गड़ी लेके जैसे लोग प्री अट्रैक्ट थे अब फिल्म के बार में नवीनतम चर्चा ये है कि मूल फिल्मों के कुछ गानों को सीक्वल के लिए रिक्रियेट किया जाएगा निर्माता फिल्म के लिए दो प्रतित गाने उर्जा काले कावा और मैं निकला गड़ी लेके फिर से इन दोनों को बनाने की योजना बना रहे है साथ इक गदर टू से वैलंटाइन स्पेशल पर एक पोस्टर भी शेयर किया गया था इस पोस्टर में सानी देओल और अमीशा पटेल एक दूसरे को प्यार भरे अंदास से निहारते हुए नज़र आ रहे है वहीं अमीशा पटेल ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से फिल्म गदर टू का मोशन पोस्टर शेयर किया है दोस्तों सानी देओल और अमीशा पटेल ने अपनी पोस्ट के साथ एक जैसा का एक्शन लिखा है फिल्म गदर टू के स्टार्स ने लिखा कि क्या आप सारा सिंग और सकीना की इस एपिक लव स्टोरी को इधर फिर्ट से देखने के लिए तयार है दोस्तों सानी देओल की फिल्म गदर टू को लेकर शेयर की गई पोस्ट पर फैन्स जम कर रियाक्शन दे रहे हैं सानी देओल की पोस्ट पर अधिकतर फैन्स कहा रहे हैं कि वो फिल्म की रिलीस का इंतिजार नहीं कर सकते फिल्म का पहला शिर्डूल पिछले साल दिसमबर में पालमपुर में शुरू हुआ था फिल्म में सनी देओल ने तारा सिंग की भूमिका निभाई है जबकी हिरोईन अमीशा पतेल ने सकीना की भूमिका निभाई है और अब बड़े हो चुके उतकर्ष ने उनके बेटे चरंजीत उर्फ जीते की भूमिका निभाई है फिल्म का सीक्वल उत्तर भारत में 20 साल के अंतराल के बाद शुरू हुआ है जहां से कहानी को आगे बढ़ाया गया है अनिल शर्मा के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म गदर 2 में सानी देओल और अमीशा पतेल के अलावा उतकर्ष शर्मा भी नजर आएंगे दोस्तों आपको ये भी बताते चलें कि फिल्म गदर एक प्रेम कथा साल 2001 में रिलीज हुई थी इस फिल्म का डायरेक्शन भी अनिल शर्मा ने ही किया था फिल्म गदर में अनिल शर्मा के बेटे उतकर्ष शर्मा ने सानी देओल और अमीशा पतेल के बेटे का रोल निभाया था तो दोस्तों आप बताईए कि आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं और साथ ही ये वीडियो अगर आपको पसंदा आया हो ना तो फड़फेट से इसे लाइक और शेयर कर दीजे 47 पार्टीशन में आई प्लट ट्रेंज एलो दोस्तों मैं ने दिन आपका स्वागत करता हूँ वाले ग्राइड स्टूडियोज में ब्रिटिशर के पार्टीशन के अनाउंसमेंट के तुरंत बाद ही इंसानों को मारना शुरू हो गया था पडोसियों ने पडोसियों को मार डाला बच्पन के दोस्त दुष्मन बन गए और इनसानों के इस धरती से इनसान यतका नामों निशान मिन प्रिया बंगलोज और मैंशन्स को जला दिया गया और लूट लिया गया महिनाओं के साथ भलातकार किया गया बच्चों को उनके भाई भहनों के सामने मार दिया गया तो नए देशों के बीच पैसेंजर से भरी ट्रेंज जब डेस्टिनेशन पर पहुँची तो लोगों से नहीं बलकि लाशों से भरी होती थी उन सब को रास्ते में ही भीड़ दे मार डाला लाशों का सन्नाटा और उनकी बोडीज से बह रहे खून से लगपत ट्रेंज को बलड ट्रेंज का नाम दिया गया क्योंकि उनके दरवाजे से नजाने कितने मासुन लोगों का खून बह रहा था आज भी जब कोई partition का survivor अपना horrific experience बताता है तो हमारे रौंटे खड़े हो जाते हैं जैसे सरदार जोगिंदर सिंग एक सिक जो पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के एक गाउं में रहने वाले एक तीनेजर थे उन्होंने याद किया कि कैसे partition के वक्त उनके गाउं के लगभग सभी पुर्शों को हमला वरोंने मार डाला था उन्होंने बताया था कि गाउं के 25 में से 18 पुर्श एक हमले में मारे गए थे और उन्होंने एक सिक महिला को भी याद किया जिसने अपने सम्मान की रक्षा के लिए एक गुरुद्वारे के अंदर आत्महत्या कर ली थी। उस महिला का नाम वीरावाली था। वो बहुत सुन्दर महिला थी लेकिन दंगों के दौरान मुस्लिम उसका पीछा कर रहे थे। उनके गाउं में एक गुरुद्वारा था इसलिए वो शर्ण लेने के लिए गुरुद्वारे के अंदर भाग गई। वहाँ पहले तो वीरावाली ने कोली बुक्स के लिए अपना माथा टेका और फिर उसके शरीर पर मिट्टी का तेल डाला और खुद को आग लगा जब मैं इसके बारे में सोचता हूं तो मुझे लगता है कि जैसे सब कुछ अचानक बतर गया था और सब को कुछ हो गया था मानो इनसानियत मर गई हो हर कोई शैतान बन गया हो एक और कहानी नसीम भादिमा की जो दिल्ली के करोल बाग में रहती थी उनका एक खुशाल के ली थी जो जिन्दा बची थी लेकिन उनका परिवार भारत जाने वाले ट्रेन में चड़ नहीं पाया क्योंकि उस समय बहुत भीड़ थी लोग ट्रेन की छट पर बैठे थे और कम से कम जगह के लिए धकामुकी कर रहे थे लेकिन पिता ने ट्रेन से बाहर आने का फैसल लगने लगता है क्योंकि एक पल था जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों देशों में इतनी मिल्टी जुल्ती संस्कृति और भायचारी की वज़े से बहुत प्यार था लेकिन जैसे ही पार्टिशन की बात हुई दोनों देशों के लोगों के अंदर एक दरिंदा लाम है इन सर्वाइवर्स की कहानी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं यह 1930 में लुडोविक 10 साल का था जब वो पहली बार लीला ब्रॉनिका से मिला वो एक पुलिस रईस की बेटी है जिसके पास कलेरी के पास एक संबत्ती है लुडोविक लीला से मंत्र अपनी अचू की आपदाश के शिकार वो चार साल के दोरान उसके लोटने का इंतिजार करेंगे दोस्तों वो पूरी तरह से और अपरिवर्तनिय रूप से उसके प्यार में है लीला अपने परिवार अपने जर्मन चचेरे भाई हन्स वॉन श्रेडे और उनके आश्रित ब हाई टाट से दोस्ती करता है हन्स और ब्रूनो के साथ चीज़ें अधिक जटल है जो उसके साथ प्यार में भी है लुडो को उनकी संपत्ती में आमंत्रित किया जाता है और उसे और उसके परिवार को जाना जाता है 1930 के दशक में लीला ने अपना सारा ग्रिश्मकाल कलीरी में बिताया और उसका प्रेम संबन्ध बढ़ता गया इस दौरान लुडो काउंट ब्रोकी के सचिव के रूप में काम करता है 1949 में लुडो लीला में गर्मिया बिताने के लिए पोलेंड जाता है और जब दृतिय विश्युद्ध शुरू होता है तब भी वो वही होता है दृतिय विश्युद्ध की पूरो संध्या पर एक फ्रांसिसी गाओं के लड़के को एक कुलीन पुलिस लड़की से प्यार हो जाता है नायक फांसिसी प्रतिरोध में शामिल होता है लेकिन अत्याचार का सबसे बड़ा प्रतिरोध उसके खोए हुए प्यार के प्रति उसकी वफादारी में नहित है प्रेमियों को प्रतिक्षा करने और आशा करने में सक्षम होना चाहिए और सबसे बढ़कर याद रखने के लिए और इसलिए लड़का अपने प्रेमी की वापसी की प्रतिक्षा करता है ठीक वैसे ही जैसे वो अपने प्यारे फ्रांस की वापसी की प्रतिक्षा करता है जब की नाजी जंडा खिड़कियों से लड़का हुआ है गर्व और अस्तित्व की एक विडंबना पून कहानी तब शुरू होती है जब खत्रे से बचने की कोशिश में वे एक दूसरे से टक्रा जाते हैं और गोलियों के निरंतर आदान प्रतान तक्रार और अधिक अर्सपस्ट इस्तितियों के बीच ये एक अप्रत्याशित अंध के साथ मानव कनेक्शन की यात्रा में विक्सित होता था कि ये जो कहानी मैंने आपको बताई हो सकता है कि गदर टू में इस कहानी से ये इंस्पायर्ड हो पाकिस्तान की लगती का कश्मीरी रोमांस साथ रहने से बढ़ेगा प्यार दोस्तों नुम्रकार मैं हूं प्रकार्च विश्योगर्मा स्वागत करतामाव सभी का बॉलिग जहते हैं वहीं जितना सुंदर है इतुने ज्यsm paycheck और यज़दा वार्मार देखी है और लगता है कि यह वजा है कि नाजाने कितने ही मुश्क्लों का आसामना करने के बाद भी कश्मीर अपने संदरता नहीं खोता है एक बात खिर से कश्मीर के ये सुन्दर्टा हमें दिखने वाली है गदर फिल्म के सिक्ल गदर टू में जी हाँ आप को बता दे कि जहां गदर फिल्म के साथ हमें देखा की सकीना और तारा सिंग वापस भारत में घुसा आते हैं और अपनी जिन्दगी आगे जीते हैं तो आप बता दे कि गदर फिल्म के सिक्ल में उनकी इस जिंदगी का हमें एक नया पहलो देखने को मिलेगा ये दून चले जाएंगे कश्मीर में रहने के लिए जहां उनका बेटा जीते अब बड़ा हो चुका है और साथ ही भारत और पाकिस्तान के बिश काफी ज़्यदा टैंस महाल और एक यूद को देखकर घबरा जाता है भारत और पाकिस्तान के इसी यूद में बदल जाती है जीते की किस्मत जीहां हम बात कर रहे हैं 1962 के वार की तो कहानी है जीते की जो एक बार घर से निगलता है तो उसे पता चलता है कि एक लड़की जो पाकि किस्तान से भटक कर भारत के बॉर्डर पर आ चुकी है अधमरी सी पड़ी हुई है वो उसे घर ले आता है और साथ ही उसकी पूरी देखभाल करता है उसका साथ देते हैं तारा सिंग और सकीना और कुछ समय के बाद जब लड़की हो समालती है तो वो घर जाती है क्योंकि एक ऐसे देश में है जहां वो किसी को नहीं जानती लेकिन धीरे धीरे जब वो यह देखती है कि तारा सिंग सकीना और जीते तीनों ही उसका बहुत ज़दा ख्यार लगते हैं तो उसकी वो खुशी वापस आ जाती है लेकिन अपने घरवालों की उस्तियात को वो भूला न में ही और बन जाती है हमेशा हमेशा के लिए जीते की तो दोस्तों यह होने वाली है गदर्टू की कहानी लेकिन हमें पुरा यकीन है कि इस कहानी में आने वाले हैं और ट्विस्ट और इनी ट्विस्ट को देखने के लिए हम कर रहे हैं गदर्टू की निलिस का इंपिजार अब ये फिल्म जब भी टेटर्स में आएगी क्या दमाका होगा आठ साल के लंबे इंतजार के बाद इस तबल निना दो परवरी 2021 को शादी कर लिए और पती पत्नी बन गए दरसल यह लाज स्टोरी भॉपाल के तारीक और कराची की रहने वाली हीरा की है जिनकी पेम कहानी आज से आठ वर्ष पहले एक हुका लाउंज में शुरू हुई थ जहां वो अपनी सहेलियों और कुछ दोस्तों के साथ बिटन मार्केट के एक हुका लाउंज में पार्टी करने के लिए गई थी इसी दोरान एक कॉमन फ्रेंड ने तारीक और कराची की रहने वाली हीरा की मुलाकात करवाई थी फिर क्या था दोनों एक दूसरे से एक फोन हीरा के लिए ते टारीक ने ऽिए दोरान मुझसे यह कहा था क्या एक बार मिलां गालेगें पाकिस्तान चली गई करीब एक साल बाद 2018 में हीरा फिर भारत आई इस दोरान दोनों एक दूसरे से बेपना महबत करने लगे इसके बाद दोनों के घरवालों ने तारिक और हीरा की शादी के बारे में बात चीत की और विवा के लिए तारीक निकालने लगे लेकिन इसी दोर जो था वो ज्यादा गरम हो गया इसी बीच हीरा के पाकिस्तान जाने की बाते होने लगी लेकिन क्या करें बेश भी लोटना था और निकाल भी करना था इसी तरह दो मार्श 2019 को 24 घंटे में तारीक और हीरा का निकाल हो गया जिसके बाद हीरा अपनी नानी के घर रहने लग जिसके चलते घरवालों ने शादी की रस्मों को और आगे बढ़ा दिया जैसे तैसे C.A.N.RC के खिलाफ विरोध प्रदर्शन थमा ही था कि कोरोना महमारी में अपने पैर पसार ही जिसके बाद केंदर सरकार और राज्य सरकारों ने लॉकडाउन कर दिया इस तरह हमारी श न्यूज और सोशल मीडिया में दिखाया जाता है ना वैसा कुछ भी नहीं है वो लोग दोनों देशों के रिष्टों को बड़ा चड़ा कर दिखाते हैं जितनी तल्की दिखाते हैं ना उतनी असल में है ही नहीं भारत के नागरिक काफी अच्छे हैं और पाकिस्तान में भी इंडिया के लेना इतनी नफरत नहीं है मेरी अमी भुपाल की ही रहने वाली है मेरा बच्पन भी यहीं पर गुजरा है इसलिए मुझे भुपाल जो है वो बहुत पसंद है तारिक में एक किस्सा शेयर करते हुए कहा कि जब वो सिटी स्पेसिफिक वीजा के लिए भु आपको बता दें कि इस कहानी का चूटा सा हिस्सा आपको देखने को मिल सकता है गदर 2 में काये जा रहा है कि इस बार भी सनी देओल अपने प्यार के लिए ना करेंगे देश की सरहदों को पाल और आपको बता दें कि इस बार Не. country बल्कि भारी भर कम पहिया उठाते नजर आएंगे तारा पैंग। हाली में इस फिल्म से सनी देवल का ना फॉर्स लोग सामने आया है। जी स्टूडियोस में अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन फिल्मों और सीरीज की एक जलक दिखाए गई है जो इस साल यानी 2023 में र सोशल मीडिया पर हैश्टाग गदर्टू प्रेंट कर रहा है एक यूजर ने कहा सनी पाजी वाह क्या लग रहे हो आप एक ने कहा मैं और गदर्टू का इंतिजार नहीं कर सकता गदर एक प्रेम कथा साल 2001 में रिलीज हुई थी जिसकी कहानी देश के विभाजन पर अनी देवल की गदर्टू फिल्म स्वतंत्रता दिवस के आस पास यानि की अधस 2023 में रिलीज हो सकती है आज के लिए बस इतना ही आप गदर्टू को कितना बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं अब मैं पुर्णमा लेती हूँ आप सभी से इजाज़त ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करें ताथ ही सब्सक्राइब करना ना बुलें बॉलिए बॉलिग्राइब स्टूडियो इसको अक्सर आपने फिल्मों में प्यार के लिए ना करी डायलॉग तुमें हुए नहीं हीरो कहता है जब बात में अर्बत की हो तो उसका रास्ता कोई सहर या कोई दिवार नहीं रोग सकते है लेकिने शायरी को सच कर दिखाया है वीयर लाइफ में एक प्रेमी जोड़े में जब पाकिस्तानी लड़की और भारत के लड़के को एक दूसरे से प्यार हो गया तो हम को हम सफर बनने के लिए ना कई मुश्किलों का चांदा करना पड़ा आच साल के लंबे इंतजार के बाद इस अबल ने ना दो परवरी 2021 इसको शादी कर लिए और पती-पत्नी बन गया है दरसल यह लास्ट चोरी भुपाल के तारीक और कराची की रहने वाली हीरा की है जिनकी पेम कहानी आज से आ मुलाकात करवाई फिर क्या था दोनों एक दूसरे से फोन पर खुब बाते करने लगे और अच्छे दोस्त बन गए दीरे दीरे यह दोस्ती जो थी वो कब प्यार में बदल गई दोनों को भी पता नहीं चला जब साल 2017 में हीरा वापस अपने देश और पाकिस्तान जाने ल क्योंकि मैंने पहले भी अपनी अम्मी को ना हीरा के बारे में बता कर रखा था अम्मी ने हीरा से कहा कि बीचे तुम मेरे घर की बहु बनोगी क्या हीरा ने कहा मैं आपकी बहु बनने के लिए तैयार हूँ इतना कहकर वो अपने देश पाकिस्तान चली गई करीब एक साल बाद 2018 में हीरा फिर भारत आई इस दोरान दोनों एक दूसरे से बेपना महबत करने लगे इसके बाद दोनों गे घरवालों ने तारीक और हीरा की शादी के बारे में बात चीत की और विवा के लिए तारीक निकालने लगे लेकिन इसी दोरान 14 फरवरी 2019 को ना पुलवामा में अटैक हो गया जिससे भारत पाकिस्तान के बीच तनाव जो था वो और भी पढ़ गया फिर कुछ दिन बाद ही भारत में 26 फरवरी को एर स्ट्राइक कर दी जिससे महुल जो था वो जादा गरम हो गया इसी बीच हीरा के पाकिस्तान जाने की बाते होने लगी लेकिन क्य करें देश भी लोटना था और निकाह भी करना था इसी तरह दो मार्श 2019 को चौबीस घंटे में तारीक और हीरा का निकाह हो गया जिसके बाद हीरा अपनी नानी के घर रहने लगी दोनों के परीजनों ने कहा कि अब शादी की बाकी के रसमें बाद में करेंगे लेकिन इसी प्रदर्शन थमा ही था कि कोरोना महमारी में अपने पैर पतार हुए जिसके बाद केंदर सरकार और राज्य सरकारों ने लॉकडाउन कर दिया इस तरह हमारी शादी ना फिर रुख गई निकाह के करीब दो साल तक ना हम लोगों को तो शादी करने के लिए काफी मुश्कि नहीं है वो लोग दोनों देशों के रिष्टों को बड़ा चड़ाकर दिखाते हैं जितनी तरकी दिखाते हैं ना उतनी असल में है नहीं बारत के नागरिक्त काफी अच्छे हैं और पाकिस्तान में बीन इंडिया किलेना इतनी नफरत नहीं है मेरी अम्मी भुपाल की ही रहने वाली है मेरा बच्पन भी यहीं पर गुजरा है इसलिए मुझे भुपाल जो है वो बहुत पसंद है तारिक में एक किस्सा शेयर करते हुए कहा कि जब वो सिटी स्पेसिफिक वीजा के लिए भुपाल स्पी आफिस पहुचे थे यह आखेसर ने मुझे से पूछा कि तुमने आखिर पाकिस्तानी लटकी से क्यों शादी करी तो मैंने मजागी अंदाज में उनको जवाब दिया कि जब पाकिस्तानी सानिया मिर्जा को हमारे देश से लेकर जा सकता है तो क्या हम उनकी देश की बेटी को नहीं लेकर आ सकते हैं मैंने सानिया का बदला पूरा कर लिया है आपको बता दे कि इस कहानी का छोटा सा हिस्सा आपको देखने को मिल सकता है करना फॉर्स लोग सामने आया है जी स्टूडियोस में अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन फिल्म और सीरीज की एक जलक दिखाए गई है जो इस साल यानी 2023 में रिलीज होगी बतादे कि इस चोटे से 50 सेकंड वाले वीडियो में सनी दियोल का तारा सिंग वाला के दार भी नजर आ रहा है इस लुक्ट में तारा सिंग ना भारी भरकम पईया उठाते हुए नजर आ रहे हैं इस वीडियो के सामने आने के बात से ना फैन्स और भी ज्यादा एक्साइडिड हो गए है इसी कारण सोशल मीडिया पर कोगबस्टर साबित हुई थी सनी दियोल की गदर टू फिल्म स्वतंत्रता दिवस के आस पास यानि की अगस्त 2023 में रिलीज हो सकती है पाकिस्तान ने हमेशा से कश्मी तो चाहा है लेकिन एक वक्त ऐसा था कि उनको बांगलादेश चाहिए था लेकिन इंडिया ने पाकिस्तान को उसकी जगा दिखा दी भारत और पाकिस्तान के बीच 1971 में हुए वार के बाद बांगलादेश को आजादी मिल गई और इस वार में पाकिस्तान को करारी खार का सामना करना पड़ा था 16 डिसेंबर वो दिन है जो भारत के साथ साथ उसके पडोसी पाकिस्तान और बांगलादेश को भी हमेशा के लिए याद रहेगा इस दिन जहां भारत और बांगलादेश गर्व से सर उठाते है वही पाकिस्तान शर्ममिंदगी से सर जुकाता है भारत ने 1971 में पाकिस्तान के खिलाफ बॉर जीता था जिसके परिणाम स्वरूप बांगलादेश नाम के एक अलग देश का जन्म हुआ और उस समय उसे इस्ट पाकिस्तान कहा जाता था और उसे दिन पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए थे और इस वार को सेकंड वोल्ड वार के बाद दूसरी ऐसी वार बताई गई है जिसमें सेना ने सरंगर कर दिया था पाकिस्तान ने युध अपने गुरूर में आकर किया था क्योंकि उसको दिखाना था कि उसका एयर फोर्स ना स्ट्रोंग है और उसके लिए उसने इंडिया के 11 एयर बेस पर हमला भी करवाया था जिसमें इंडिया के तीनों सेना ने एक साथ लड़ाई की थी और इंडिया ने पश्चिम में पाकिस्तान को सेना की हरकतों का तुरंट जवाब दिया और लगबग 15,000 किलो मिटर्स पाकिस्तान के छेतर पर कबज़ा भी कर लिया था इंडिया और पाकिस्तान का ये युद केवल 13 दिनों तक चला और इस युद को इतिहास के सबसे छोटे युदों में से माना जाता है लेकिन इसका परिनाम पाकिस्तान को आज भी खुद शर्मिंदा होने की याद दिलाता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच ये वार 3 दिसेंबर 1971 से 16 दिसेंबर 1971 तक हुई जिसमें इंडिया के सेना ने पाकिस्तानी सेना को घुटनों पर लाकर उसके सारे सैनिकों को कबजे में कर लिया और बांगला देश के 7.5 करोड लोगों को आज़ादी दिलाई इस्ट पाकिस्तान की बिंगॉली अबादी के खिलाख पाकिस्तान दुआरा किये जा रहे नरसन हार को खत्म करने के लिए इस युद में इंडिया के 3,000 से ज्यादा सैनिक शहीद हो गई थे और पाकिस्तान के करीब 8,000 सैनिकों की मौत हो गई थी भारत ये युद खुद के लिए नहीं बलकि बांगलादेश को पाकिस्तान से बचाने के लिए लड़ रहा था 1971 में पाकिस्तानी सेना ने निर्दोष बंगाली अबादी खास कर हिंदुओं पर बांगलादेश में हमले पर हमले करा रहा था जब पाकिस्तान के अत्याचार बड़े एक्स प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के खिलाफ कारवाई करने का सैसला किया तो ठीक उसी समय उन्होंने सेना के लीडर जेनरल सैम मनिक्षौ को पाकिस्तान के खिलाफ हमला भ्यान शुरू करने का ओर्डर दे दिया जिसके बाद इंडिया ने अपने पडोसी के खिलाफ फूरा जोर लगा कर ये युद्ध लड़ा बांगलादेश ने सारे कंट्री से इस मामले पर मदद करने की अपील की लेकिन इंडिया के पास वक्त कम था और उसके बाद हड़ बड़ा हट में एक कदम उठाने की जरूरता पड़ी जिसमें 6 दिसंबर को संसद में ये अनौंसमेंट करवा दी गई थी कि भारत ने बांग और गदर टू में बांगलादेश की हरी भरी पहाडियों में बसे लाल मोनी रहाट के छोटे से गाउं में जीवन सरल लेकिन कठे ने वहां उपजाओ भूमी पर चावल और अन्य फसले उगा कर गाउंवाली जीवी को पारजन के लिए गड़ी मेहनत करते हैं वो एक मजब खुशाल गाउं फस गया और ग्रामीनों को अपने जीवन के लिए महां से पलायन करने के लिए मजबूर होना पड़ा उन्होंने अपना घर खेत और संपत्ति सहित सब कुछ पीछे छोड़ दिया और खुद आगे जिन्दगी की तलाश में निकल गया युद काफे मुश् लौटें गया और उनके गाउं का पुनर निर्मान होगा। अंधमे यूद समाप्त हो गया और गाउं वाले अपने घरों को लौट आए ग्रामीनों को बहुत नुक्सान हूँ उनमें से कई ने लडाई में अपनों को खो दिया और जब को यूद के बाद अपने गाउं ल हाट के लोगों ने अपना होसला बनाए रखने और आगे बढ़ने का संकल्प किया लेकिन 1971 के युद के तौरान अपने प्रियजनों द्वारा किये गए बलिदान को ग्रामीन कभी नहीं भूले 1971 था और दुन्या उथल पुथर में थी भारत का विभाज़त अभी अभी हुआ था देश को दो अलग-अलग राज़ियो भारत और पाकिस्तान में विभाज़त किया गया था तरहत पर तनाव था और हवा उन लोगों की चीखों से भरी हुई थी जिनोंने सब कुछ खो दिया लेकिन तमाम हंगामों के बीच एक प्रेम कहानी भी चल रही थी रानिया नाम की एक युप्ती पाकिस्तान के लाहौर में रहती थी वे एक हिंदू थी और उनके परिवार को विभाजन के दौरान भारत से भागने के लिए मजबूर होना पड़ा था अपनी मात्र भूमी को खोने से उसका बिलभारी था लेकिन उसे एक स्थानी अस्तिताल में नर्ट की रूप में अपने काम को शुरू गया एक दिन घायलों का इलाज करते हुए उसकी मुलाकात हसन नाम की एक यूबक्त ने हुए वे एक मुसल्मान थे और बटवारे के दौरान उन्होंने अपने परिवार को भी खोत गया उनके अलग-अलग धर्मों के बावजूर वे दोनों जल्दी ही दोस्त बन गया वे अब प्यार में पड़ गया लेकिन यह ऐसा प्यार था जिसे समाज ने प्रतिवंदित कर दिया था क्योंकि उस समय हिंदू और मुसलिम समुदावयों के बीच काफी तनाव था और एक दिन राणिया के परिवार को हसन के साथ उसके रिष्टे के बारे में पता चल गया और उन्होंने राणिया को उससे मिलने से मना कर दिया इसलिए उसने अपना घर छोट गया और अपने लिए बहतर जीवन बनाने के लिए हसन की तरफ में कर दिया उन दोनों ने मिलकर एक छूटा सा वेवसाय शुरू किया और अपना जीवन बनाने के लिए कड़ी महनत भी ऐसे की दोस्तों कोई कहानी हमें गदर्टू में देखने को मिलकर पिरें तो इसी घाठी को लेके इसी बाएंगे